नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। ये करंट अफेयर का पापा वीडियो है, ये कंप्लीट national, complete international, जितना एग्जाम के लिए जरूरी है वो सारी चीजें इसमें करवाई गई हैं। 18 इसमें जो सेक्शन या टॉपिक वाइज भी करंट अफेयर इंक्लूडेड है, one liner भी है और प्लस मोस्ट expected questions भी हैं। अवार्ड्स एंड ऑनर से रिलेटेड हो गया, अपॉइंटमेंट हो गए, sports हो गए, समिट हो गए, रैंक एंड रिपोर्ट्स हो गए, इंपॉर्टेंट डेज हो गए, डेट्स हो गए, थीम्स हो गए, books, authors, science and technology से रिलेटेड जितने भी लेटेस्ट डेवलपमेंट है, स्कीम्स जो है गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट के कैंपेन्स हो गए, गवर्नमेंट के एप्स पोर्टल्स हो गए, obituary हो गई, डिफेंस हो गया, एग्रीमेंट हो गया, एप्स एंड पोर्टल्स हो गए, ब्रांड एम्बेसडर हो गए, जीआई टैग हो गए, साइक्लोन हो गया, प्लेसेस इन न्यूज हो गए और one liner हो गए। तो कंप्लीट करंट अफेयर है ये, नेशनल प्लस इंटरनेशनल सभी स्टेट पीसीएस के लिए प्लस सभी one day exams के लिए बेहद जरूरी है ये। पूरा वीडियो जरूर देख लिया करिए हर बार। और यूपी पीसीएस की बिल्कुल शुरुआत से लेकर सिलेक्शन तक की तैयारी के ग्रुप हमारे चल रहे हैं, आप उसमें ज्वाइन करके वन स्टॉप डेस्टिनेशन है study for civil services. सारे स्टेट पीसीएस के लिए, चाहे आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आरएएस की तैयारी कर रहे हो, एचसीएस की तैयारी कर रहे हो, mppsc की तैयारी कर रहे हो, उत्तराखंड पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, तो study for civil services का कंप्लीट जो है आप initiative ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट वन स्टॉप डेस्टिनेशन रहेगा, सिर्फ और सिर्फ उतना जितना सिलेक्शन के लिए जरूरी है। Study for civil services का जेन्युइन और ऑथेंटिक कंटेंट सिर्फ 3 नंबर है हमारे, eight five six four double eight zero five three zero, seven five two three eight six four four five five और nine six nine six zero six six zero eight nine. सिर्फ इन तीनों नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके हमारे लेटेस्ट पेड ग्रुप में आके ही study for civil services का ऑथेंटिक और जेन्युइन करंट अफेयर आपको मिल सकता है। करंट अफेयर के लिए बहुत मेहनत करते हैं, डेली डेटा कलेक्शन करते हैं, उसके बाद जाके जो है monthly जब ये कंपाइलेशन हो रहा होता है तो 8 स्टेज से जाके प्रूफ रीडिंग से लेके ट्रांसलेशन से लेके जो है पूरा एक एक न्यूज, जो भी चीजें एग्जाम ओरिएंटेड हो, सब कुछ इसमें दिया जाता है। Study for civil services का करंट अफेयर हाईली रिकमेंडेड होता है किसी भी one day exam के लिए, किसी भी स्टेट पीसीएस एग्जाम के लिए, इवन यूपीएससी के लिए जो उसमें फैक्चुअल करंट अफेयर आता है। वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिएगा। तो इस वाले वीडियो से ओवरऑल या टोटल करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा। बाकी UP special, Bihar special, MP special, Rajasthan special, Uttarakhand special और सारे स्टेट पीसीएस का आपको study for civil services के यूट्यूब चैनल में मिलता रहेगा। तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। पिछले एक महीने का पूरा का पूरा करंट अफेयर का पूरा कच्चा चिट्ठा, सब कुछ कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस एक ही जगह यही मिलेगी आपको।
Study for civil services के monthly करंट अफेयर के वीडियो में आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। Study for civil services के किसी भी पेड ग्रुप को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप मैसेज करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो पहला सेक्शन हमारा एग्रीमेंट सेक्शन होता है एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी और आंध्र प्रदेश इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉर्पोरेशन के बीच समझौता हुआ है। भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन उत्पादन केंद्र स्थापित करने के लिए, भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन उत्पादन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के अच्युतपुरम मंडल में। यहाँ पे एक विलेज है पुदीमदका, यहाँ पर इस्टेब्लिश किया जाएगा। तो उसके लिए आंध्र प्रदेश इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर कॉर्पोरेशन के साथ एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी ने समझौता किया है। पोत पत्तन और जलमार्ग मंत्रालय और भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग, आईआईएम शिलोंग और मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट शिपिंग और वाटरवेज के बीच यहाँ पर समझौता हुआ है। भारत की पहली गति शक्ति अनुसंधान पीठ यानी कि इंडिया फर्स्ट गति शक्ति रिसर्च चेयर जो है ये कहाँ पर स्टैब्लिश की जाएगी? आईआईएम शिलोंग में। तो उसके लिए यहाँ पे समझौता हुआ है। तो बस सिंपली यही पूछ, पूछ सकते हैं कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट किस वाले में, आ, क्या लखनऊ वाले में, क्या अहमदाबाद वाले में, कहाँ पर गति शक्ति रिसर्च चेयर स्टैब्लिश होनी, तो शिलोंग में। इसके बाद जल शक्ति मंत्रालय एवं भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर के बीच समझौता हुआ था बांधों के लिए अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना के लिए, यानी कि international centre of excellence for dams, ये स्टैब्लिश करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने Indian institute of sciences Bengaluru के साथ समझौता किया है। एग्रीमेंट कर्नाटक गवर्नमेंट और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बीच हुआ है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर एक सेटअप किया जाएगा दोनों के सहयोग से। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और कर्नाटक गवर्नमेंट एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर सेटअप करेंगे। और जाहिर सी बात है कहाँ पे सेटअप किया जाएगा, कर्नाटक में ही। भारतीय रिजर्व बैंक और बैंक इंडोनेशिया के बीच यहाँ पे समझौता हुआ है लोकल करेंसी यूज़ करने के लिए और क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस के लिए। तो जहाँ पर भी क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन वाली चीज़ होगी वो इकोनॉमी के लिए ज़रूरी अपडेट होता है, तो ध्यान रखिएगा। मुद्राओं, स्थानीय मुद्राओं के संचालन के लिए भारतीय रुपए और इंडोनेशिया रुपए के उपयोग को विस्तार देने के लिए, अनुकूलन के लिए, भुगतान समय को कम करने के लिए द्विपक्षीय सहयोग यहाँ पर इंडोनेशिया के सेंट्रल बैंक और भारतीय सेंट्रल बैंक यानी आरबीआई के बीच किया जाएगा। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस जो लास्ट ईयर अनाउंस हुआ था, इसको ऑफिशियल मंजूरी मिल चुकी है। 2023-24 से 2027-28 तक पाँच वर्षों की अवधि के लिए डेढ़ सौ करोड़ रुपए का यहाँ पर बजट सहायता भारत सरकार देगी। इसका हेडक्वार्टर भी भारत में ही सेटअप होगा इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का। और इसमें आप ध्यान रखिएगा नेपाल जो है भारत के साथ फाउंडिंग मेंबर है, फाउंडिंग मेंबर स्टेट भारत के साथ जो है वो अभी नेपाल है, और भी आगे जुड़ सकते हैं। इसके बाद आ जाएंगे हम लोग अपॉइंटमेंट सेक्शन पे। अपॉइंटमेंट में सबसे पहले जस्टिस अरुण भंसाली चीफ जस्टिस बने हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के। कई सारे चीफ जस्टिसेस बदले गए हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट का हम जरूर ध्यान रखेंगे। साइमन हैरिस आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। आयरलैंड के तत्कालीन प्रधानमंत्री लियो वराडकर ने इस्तीफा दे दिया है। तो इस तरीके से ये जो है फाइन गेल पार्टी के साइमन हैरिस सबसे youngest prime minister of Ireland ये अपॉइंट हुए हैं।
नंद किशोर यादव बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष बने हैं। इन्होंने अवध बिहारी चौधरी का स्थान लिया है। श्री राजीव कुमार शर्मा पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो के महानिदेशक बन गए हैं। अतुल करवल का इन्होंने स्थान ग्रहण किया, यानी इनसे पहले अतुल करवल थे, सिंपली ये बताने की कोशिश की जा रही है। दलजीत सिंह चौधरी एनएसजी के नए महानिदेशक बने हैं, अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है। सदानंद वसंत दाते राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक बने हैं, सदानंद वसंत दाते। इन्होंने किसका स्थान लिया है? श्री दिनकर गुप्ता का। श्री पीयूष आनंद राष्ट्रीय आपदा प्रक्रिया बल एनडीआरएफ के नए महानिदेशक बने हैं पीयूष आनंद। नायब सिंह सैनी नए चीफ मिनिस्टर हरियाणा के हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि वहाँ पर जो उनका अलायंस था जेजेपी के साथ वो खत्म किया गया था, तो नायब सिंह सैनी वहाँ पर चीफ मिनिस्टर बने थे। अजाली ओस्मानी ये कोमोरोस के नए राष्ट्रपति बने थे, पुनः नियुक्त हुए थे, मतलब पहले से थे दोबारा बने हैं। राष्ट्रपति अजाली ओस्मानी का ये चौथा कार्यकाल, लगातार चौथी बार वहाँ पर राष्ट्राध्यक्ष बने हैं कोमोरोस के, और साथ ही साथ ओस्मानी अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष भी हैं इस समय। अलेक्जेंडर स्टब नए प्रेसिडेंट फिनलैंड के बनकर आए हैं अलेक्जेंडर स्टब। अजय कुमार चौधरी भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई के नए गैर कार्यकारी अध्यक्ष और स्वतंत्र निदेशक बने हैं। National payment corporation of India की बात करें अगर, तो ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, not for profit company. RBI और आईबीए, इंडियन बैंक एसोसिएशन और आरबीआई, इनके तत्वाधान में इसको शुरू किया गया था और ये रेगुलेट की जाती है payment and settlement systems act 2007 के अंतर्गत, ये ध्यान रखना है आपको। मोहम्मद मुस्तफ़ा फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री या राष्ट्राध्यक्ष वहाँ पर बने हैं। मोहम्मद शते का स्थान लिया है मोहम्मद मुस्तफ़ा ने। M V Rao central bank of India के मुख्य कार्यकारी या एग्जीक्यूटिव, ये नए चेयरपर्सन बन गए हैं आईबीए के, इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए चेयरपर्सन। व्लादिमीर पुतिन रूस के लगातार पांचवी बार राष्ट्राध्यक्ष यहाँ पे बने हैं। Sudha Murty former chairperson Infosys foundation की राज्यसभा में मनोनीत की गई हैं। राज्यसभा में किसी पर्सन को मनोनीत करने का काम कौन कर सकते हैं? President of India. किस आर्टिकल के तहत करते हैं, क्या आप ये कमेंट करके बता सकते हैं? किस आर्टिकल में प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए प्रेसिडेंट ऐसा करते हैं? इसके बाद अजय माणिकराव खानविलकर पूर्व ये कह सकते हैं न्यायमूर्ति रहे हैं, भारत के नए लोकपाल ये बनकर के आ गए हैं या लोकपाल के अध्यक्ष आप कह सकते हैं। बाकी अदर मेंबर जो लोकपाल के सदस्य बने हैं उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। ऋतुराज अवस्थी जुडिशियल मेंबर हैं, सुशील चंद्रा, पंकज कुमार, अजय तिर्की, ये सब हैं। लास्ट मंथ एक सवाल कराते समय हमने आपको बताया था कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जो कमेटी बनी थी, इसमें सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस अजय माणिकराव खानविलकर को नया चेयरपर्सन बनाया गया लोकपाल का। एक हाई लेवल सिलेक्शन कमेटी होती है लोकपाल एक्ट के अंतर्गत, वो बनाई जाती है, उसी से लोकपाल के सदस्य और अध्यक्ष कौन बनेंगे उसका निर्धारण होता है। तो इसमें कौन कौन शामिल होते हैं? हाई लेवल की सिलेक्शन कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होते हैं, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं या leader of single largest party जो होते हैं, जैसे अधीर रंजन चौधरी हैं इस समय लोकसभा में, तो उन्हें बनाया गया था। तीन सदस्य यहाँ पे होते हैं। ये मेंबर्स के नाम जरूर ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। ये लोकपाल के अध्यक्ष सदस्यों को नियुक्त करने वाली जो हाई लेवल सिलेक्शन कमेटी बनती है, इसमें कौन कौन शामिल होते हैं और अपॉइंट कौन करते हैं लोकपाल को, तो अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये ध्यान रखिएगा। सिलेक्ट कौन करती है, तीन मेंबर कमेटी, अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और शपथ कौन दिलाते हैं, शपथ भी दिलाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये हो गए लोकपाल के अध्यक्ष अजय माणिकराव खानविलकर। नवनीत कुमार सहगल ये प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बने हैं, नवनीत कुमार सहगल। ए सूर्य प्रकाश इनसे पहले थे, अभी नहीं है। इसके बाद श्री किशोर मकवाना राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी के अध्यक्ष बने, बहुत दिन से पद खाली था। तो Kishore Makwana national commission of national commission for scheduled castes में शामिल हो गए हैं। एक और मेंबर इसमें जुड़े हैं श्री लवकुश कुमार। श्री लवकुश कुमार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के सदस्य के तौर पर यहाँ पर शामिल हुए हैं। सुमन कुमारी जो एसआई हैं, सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला स्नाइपर बनी है। अभी तक स्नाइपर में किसी महिला को नहीं अपॉइंट किया गया था एसएसबी में। सीमा सुरक्षा बल में, बीएसएफ में, माफ़ कीजिएगा, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस में फर्स्ट फीमेल स्नाइपर नियुक्त हुई है सुमन कुमारी। आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के नए राष्ट्राध्यक्ष बने गए हैं चौदह चौदहवें। आसिफ अली जरदारी को शपथ पाकिस्तान के मुख्य न्यायाधीश काजी फैज ईसा ने दिलाई थी। और बस इतना ध्यान रखिए इसमें। सरदार रमेश सिंह अरोड़ा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के पहले सिख मंत्री बने हैं सरदार रमेश सिंह अरोड़ा। सीपी राधाकृष्णन झारखंड के जो राज्यपाल हैं, तेलंगाना एवं पुडुचेरी के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। मतलब कह सकते हैं इनको अतिरिक्त प्रभार झारखंड के साथ इन दोनों यूटी और स्टेट का भी दिया गया है, क्योंकि तमिलिसाई सौंदरराजन जो है ये दोबारा राजनीति से जुड़ गई हैं बीजेपी के लिए, तो ये अब राज्यपाल नहीं रहेंगी। इन्होंने रिजाइन कर दिया है। तो सीपी राधाकृष्णन जो कि गवर्नर है झारखंड के, अब अतिरिक्त राज्यपाल बनेंगे तेलंगाना के पुडुचेरी के। तो इससे क्या साबित होता है, एक राज्यपाल विभिन्न राज्यों के यूटी के गवर्नर एक साथ हो सकते हैं। बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के राज्यपाल एवं चंडीगढ़ के प्रशासक के पद से इन्होंने इस्तीफा दिया था, लेकिन ये इस्तीफा एक्सेप्ट नहीं किया गया था, अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया गया है, तो ये अभी कंटिन्यू करेंगे। इन्होंने पर्सनल रीजंस की वजह से इस्तीफा दिया था, लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं किया गया है। तो आगे देखते हैं कौन बनता है। लेटेस्ट अपडेट ये है कि इस्तीफा एक्सेप्ट नहीं किया गया है। देवेंद्र झाझरिया भारतीय पैरालंपिक कमेटी के नए अध्यक्ष यहाँ पर बने हैं। दीपा मलिक का इन्होंने स्थान लिया था। वॉगन वॉन गैथिंग ये वेल्स के पहले अश्वेत फर्स्ट मिनिस्टर बने हैं, वेल्स के पहले फर्स्ट मिनिस्टर। श्री ज्ञानेश कुमार और श्री सुखबीर सिंह संधू ये नए इलेक्शन कमिश्नर्स आए हैं नियुक्त होकर के election commission election commission of India में। श्री राजीव कुमार सीईसी हैं, अभी इलेक्शन कमिश्नर जो थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया था चुनाव से जस्ट पहले। तो ज्ञानेश कुमार और श्री सुखबीर सिंह संधू को आनन फानन में इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया नियुक्त किया गया है। अच्छा, इसमें भी एक कमेटी बनती है।
तीन सदस्यों की कमेटी बनती है, उसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं और फिर प्राइम मिनिस्टर के द्वारा ही नियुक्त कैबिनेट मंत्री होते हैं और लीडर ऑफ अपोजिशन इसमें होते हैं। तीन लोग होते हैं। मार्च में 2023 में एक निर्णय आया था, सीजेआई ने कहा था कि हम वो, हम खुद इसमें शामिल होंगे, लेकिन सरकार ने अधिनियम ले आया था। फिर बाद में सरकार ने जो अधिनियम लाया, Chief Election Commissioner and other election commissioners appointments condition services and term of office act 2023, इसमें आप देखेंगे धारा सात में इसमें दिया हुआ है सिलेक्शन कमेटी के बारे में। हाँ, धारा सात में दिया हुआ है सिलेक्शन कमेटी में कौन कौन होगा। तो सिलेक्शन कमेटी में प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन, तीन सदस्यीय कमेटी के leader of opposition in the house of people, यानी लोकसभा में जो हाउस ऑफ पीपल में जो लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे या फिर लीडर ऑफ अपोजिशन अगर नहीं है ऑफिशियली तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के जो अध्यक्ष होंगे सरकार के बाद, तो वो इसमें शामिल होंगे। और कैबिनेट मिनिस्टर जो कि प्राइम मिनिस्टर नामित करेंगे वो इसके सदस्य होंगे। तो मेजोरिटी किसकी हुई यहाँ पे? ऑब्वियस सी बात है सरकार की हुई। लीडर ऑफ अपोजिशन चाहे हर बार डिसएग्री करे, सरकार की बात यहाँ पे मानी जाएगी। तो ये यहाँ पे एक्ट आया था, ध्यान रखिएगा। तो जो नया कानून बना है उसके तहत पहले इलेक्शन कमिश्नर्स यही दोनों अपॉइंट हुए हैं, ज्ञानेश कुमार और श्री सुखबीर सिंह संधू। आगे बढ़ेंगे, अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे आ जाएंगे। सबसे पहला अवार्ड हम लोग कह सकते हैं रिकॉग्निशन, प्राग अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव के फ्यूचर कैटेगरी का खिताब जीता है अंश नेरुरकर ने। ये 11 वर्ष के चेस प्लेयर हैं भारत से, अंश नेरुरकर। इन्हें फ्यूचर कैटेगरी में प्राग इंटरनेशनल चेस फेस्टिवल में ये टाइटल दिया गया है। फर्स्ट इंडियन बन गए हैं जिन्होंने फ्यूचर कैटेगरी में ये टाइटल जीता है। ऑर्डर ऑफ ड्रक ग्याल्पो, ये अनाउंस तो बहुत दिन पहले कर दिया गया था, लेकिन ऑफिशियली प्रधानमंत्री जी को दिया गया है जब उन्होंने भूटान अभी विजिट किया। ये जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक किंग ऑफ भूटान के द्वारा पुरस्कार दिया गया है। ये फर्स्ट नॉन भूटानी कह सकते हैं पर्सन बन गए हैं और फर्स्ट फॉरेन हेड बन गए, हेड ऑफ गवर्नमेंट बन गए हैं पीएम मोदी जी, जिन्होंने भूटान का नागरिक पुरस्कार जीता है। भूटान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है order of Druk Gyalpo. CERAWeek leadership award doctor Sultan Al Jaber COP twenty eight के जो अध्यक्ष थे इनको दिया गया है एस एन पी ग्लोबल के द्वारा। Sir Richard Hadlee medal Rachin Ravindra को मिला है। ये भारतीय क्रिकेटर नहीं है, ध्यान रखिएगा, न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं। जो क्रिकेट देखते हैं उन्हें पता होगा, लेकिन आप कंफ्यूज हो सकते हैं, ये भारत के क्रिकेटर नहीं है, न्यूजीलैंड से खेलते हैं, भारतीय मूल के क्रिकेटर रचिन रविंद्र। पहला ग्लोबल इनइक्वलिटी रिसर्च अवार्ड ये बीना अग्रवाल और जेम्स बॉयस को मिला है, तो बीना अग्रवाल का नाम ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड इनइक्वलिटी लैब के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है। तैंतीसवां सरस्वती सम्मान आ चुका है, प्रभा वर्मा को मिला है, ये पुरुष व्यक्ति ध्यान रखिएगा। प्रभा वर्मा प्रसिद्ध कवि और साहित्यकार के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से इनको पुरस्कार मिला है। इनके मलयाली उपन्यास रौद्र सात्विकम के लिए ये पुरस्कार दिया गया है इन्हें। स्वास्थ्य संवर्धन के लिए नेल्सन मंडेला अवार्ड 2024 ये National Institute of Mental and Mental Health and Neuro Sciences NIMHANS करके जो इंस्टीट्यूट है बेंगलुरु में इसे मिला है। कर्नाटक का जो इंस्टीट्यूट है निमहांस, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है, Nelson Mandela award for health promotion. Innovative technology development award ये आर ई सी लिमिटेड को मिला था। महाराष्ट्र गौरव सम्मान महाराष्ट्र की गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, ये मिला है डॉक्टर उमा रेले को। ये विशेष रूप से भरतनाट्यम में नृत्य करती हैं और भरतनाट्यम में इनके अमूल्य योगदान के लिए पुरस्कार दिया गया है डॉक्टर उमा रेले को। एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड ये इसरो को मिला है चंद्रयान थ्री की सफलता के लिए, एविएशन वीक लॉरेट्स अवार्ड।
बॉब जोन्स पुरस्कार टाइगर वुड्स को मिला है, अमेरिकन गोल्फ एसोसिएशन के द्वारा दिया गया है। गोल्फ में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, अमेरिकन गोल्फ एसोसिएशन इसको देती है, बॉब जोन्स पुरस्कार। PV Narasimha Rao memorial award Ratan Tata को मिला है। मीजल्स एंड रुबेला चैंपियन पुरस्कार भारत को मिला है। मीजल्स और रुबेला को रोकने के प्रयासों के लिए भारत को मीजल्स और रुबेला चैंपियन अवार्ड मिला है। ब्रिटेन का मानद नाइटहुड भी मिला है सुनील भारती मित्तल को, किंग चार्ल्स थर्ड की तरफ से, honorary knighthood of Britain. Maharashtra Bhushan award 2024 doctor Pradeep Mahajan को मिला है महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से। ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और स्टेम सेल थेरेपी में जो योगदान है डॉक्टर प्रदीप महाजन का, इसके लिए इन्हें मिला है महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार। क्षुद्र ग्रह का नाम इनके नाम पर रखा गया है। प्रसिद्ध भारतीय खगोल भौतिकीविद प्रोफेसर जयंत मूर्ति के नाम पर एक एस्ट्रॉयड का नाम रख दिया है इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने। 2005 ई एक्स ट्वेंटी नाइन जो एस्ट्रॉयड है, इसका नाम आप बदल करके two one five double eight four Jayant Murthy रख दिया गया है। तो जयंत मूर्ति के नाम पर एक एस्ट्रॉयड का नाम यहाँ पर रखा गया है, जो कि काफ़ी गर्व की बात होती है किसी भी फिजिसिस्ट के लिए। चमेली देवी चमेली देवी जैन पुरस्कार ये मीडिया फाउंडेशन की तरफ से मिला है रितिका चोपड़ा को, इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्टर हैं, और ग्रीष्मा कुठार को, दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया है। ये जर्नलिस्ट को बेसिकली दिया जाने वाला पुरस्कार है, चमेली देवी जैन पुरस्कार। तिरपनवा प्रित्जकर आर्किटेक्चर अवार्ड 2024 ये रिकन यामामोटो को मिला है, जापानी आर्किटेक्चर आर्किटेक्चरर हैं। आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार होता है, इस वजह से इसको नोबल ऑफ आर्किटेक्चर भी कहा जाता है प्रित्जकर पुरस्कार को। इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार ये मिला है इसरो को, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट कैटेगरी में। इरास्मस पुरस्कार ये अमिताभ घोष को मिला है, अमिताभ घोष को। संगीत कलानिधि पुरस्कार ये टी एम कृष्णा को मिला है, कर्नाटक के गायक हैं, मद्रास म्यूजिक एकेडमी की तरफ से। एबल पुरस्कार ये गणित के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है, मिशेल पियरे टेलाग्रांड को मिला है, फ्रांसीसी गणितज्ञ, इनको ये दिया गया एबल पुरस्कार। इसके बाद डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि, honorary doctor degree of doctor of civil law, ये श्रीमती द्रौपदी मुर्मू को मॉरिशस यूनिवर्सिटी की तरफ से ये ऑनरेरी पुरस्कार दिया गया था, क्योंकि अभी वो मॉरिशस की यात्रा पर गई थी मार्च में। उत्तर प्रदेश माटी कला पुरस्कार उत्तर प्रदेश माटी कला बोर्ड के द्वारा दिया गया है कृष्ण कुमार प्रजापति को, गोरखपुर में जो रहते हैं, धर्मू सोनभद्र में के जो हैं उन्हें जो नक्काशी करते हैं, फूलदान आदि बनाते हैं। पुष्पा प्रजापति को जो कि आजमगढ़ में रहती हैं, तो ये पुरस्कार दिया गया है। यूपी में अभी इंटरनेशनल ट्रेड शो का आयोजन किया गया था, इसकी सेरेमनी में ये पुरस्कार दिया गया था माटी कला बोर्ड के द्वारा। आगे कुछ इन लोगों को खादी ग्रामोद्योग पुरस्कार भी मिला है, शबाना खातून, कृष्णपाल, मेरठ के शीशपाल को, तो इनका नाम भी ध्यान रखिएगा।
इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड 2024 इसके रिजल्ट आ चुके हैं। क्रिस्टीना प्रिस्कोवा चेक रिपब्लिक से जो है ये कह सकते हैं मिस वर्ल्ड बनी है 2024 की। क्रिस्टीना प्रिस्कोवा कहाँ से बिलोंग करती हैं? चेक रिपब्लिक से, ये ध्यान रखिएगा, ये ये एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है। इस प्रतियोगिता में भारत की तरफ से किसने भाग लिया था? शिनी शेट्टी ने। आयोजन स्थल भी बहुत जरूरी है, जियो वर्ल्ड सेंटर मुंबई में हुआ था। 28 साल बाद मिस वर्ल्ड पीजेंट कॉम्पिटिशन कहाँ पे हुआ? आयोजित हुआ भारत में। तो मिस वर्ल्ड के बाद होता है मिस यूनिवर्स। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में सऊदी अरब की ओर से पहली बार कोई मॉडल भाग लेंगी, रूमी अल कतानी ये भाग लेंगी सऊदी अरब की तरफ से। पहली बार सऊदी अरब से कोई प्रतिभागी इस मिस यूनिवर्स में भाग लेंगी। ऑब्वियस बात है क्योंकि सऊदी अरब ही होस्ट करेगा मिस यूनिवर्स कॉम्पिटिशन 2024 को। लेबनान की मॉडल यास्मीन जैटोन ने मिस वर्ल्ड एशिया का पुरस्कार और जीता है। बोत्सवाना की लेसेगो चौम्बे ने मिस वर्ल्ड अफ्रीका का पुरस्कार जीता है। तो ये हमने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं मिस वर्ल्ड के बारे में। मिस यूनिवर्स को होस्ट कौन करेगा? सऊदी अरब। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम पुरस्कार, इसमें विश्व भारती पुरस्कार मिला है प्रोफेसर राहस बिहारी द्विवेदी को, महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार देवी सहाय पांडे दीप को, महर्षि व्यास पुरस्कार आंजनेय शास्त्री को, महर्षि नारद पुरस्कार गोपबंधु मिश्रा को वाराणसी से। छियानवेवां ऑस्कर पुरस्कार आ चुके हैं। ऑस्कर हमेशा लॉस एंजलिस में होता है। सर्वाधिक अवार्ड ओपेनहाइमर ने जीते हैं। ओपेनहाइमर ने गोल्डन ग्लोब वाले भी काफ़ी पुरस्कार जीते थे। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म है ऑस्कर की ओपेनहाइमर। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता सिलियन मर्फी, ओपेनहाइमर के ही जो किरदार हैं ओपेनहाइमर जिन्होंने प्ले किया है सिलियन मर्फी। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री एमा स्टोन पुअर थिंग्स नामक फिल्म में अपने काम के लिए। क्रिस्टोफर नोलन जो डायरेक्टर हैं ओपेनहाइमर के। सर्वश्रेष्ठ documentary short film the last repair shop, इसके निर्देशक हैं ब्रेन प्राउडफुट और क्रिस बावर्स। सर्वश्रेष्ठ documentary feature film twenty days in Mariupol, ये इस फिल्म को मिला है। सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फीचर फीचर फिल्म श्रेणी में भारत की जो एंट्री थी, भारत ने जो नॉमिनेट किया था फिल्म, वो थी टू किल अ टाइगर, ठीक है, जो एक रेप केस के पर आधारित है। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय feature film the zone of interest, Germany की जो फिल्म है, इसे पुरस्कार मिला है। तो इतना काफ़ी है ऑस्कर अवार्ड के बारे में। बुक एंड ऑथर देख लेते हैं मार्च मंथ के। The gems of Indian art, Harish Khullar का ये कलेक्शन है, gems of Indian art. Basic structure and republic, ये पी एस श्रीधरन पिल्लई जो गोवा के गवर्नर है उनकी किताब है। फूल बहादुर मगही उपन्यास है, जय जयनाथ पाती या जयनाथ पाती का ये उपन्यास है। पहली बार किसी मगही उपन्यास का अंग्रेजी अनुवाद किया गया है अभय के के द्वारा। Swallowing the sun, Lakshmi Murdeshwar Puri जो संयुक्त राष्ट्र की पूर्व सहायक महासचिव रह चुकी हैं उनकी किताब है लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी की the swallowing the sun. The conspiracy to oust me from the presidency, ये गोटाबाया राजपक्षे ने किताब लिखी है जो प्रेसिडेंट रह चुके हैं श्रीलंका के। उन्होंने इसमें उन्होंने बताया कि कैसे उनको राष्ट्रपति पद से हटाने की कोशिश की गई थी। इंपॉर्टेंट डे डेट्स थीम देख लेते हैं। नेशनल प्रोटीन डे, राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस 27 फरवरी को होता है। वर्ल्ड सी ग्रास डे ये 1 मार्च को होता है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे ये 3 मार्च को होता है, पूछा भी गया था अभी। इसकी थीम थी connecting people and planet.
वर्ल्ड ओबेसिटी डे ये चार मार्च को होता है। जन औषधि दिवस ये सात मार्च को होता है। पहली बार 2019 में मनाया गया था। मार्च का पहला सप्ताह जो है भारत में जन औषधि सप्ताह के रूप में मनाया जाता है, एक से सात मार्च को हर साल। इंटरनेशनल वुमेन्स डे आठ मार्च को होता है। संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस सौ पचहत्तर से हर साल आठ मार्च को इसको मनाना शुरू किया था। इस बार जो इसकी थीम है वो है invest in women accelerate progress. और इस बार का जो अभियान का जो कह सकते हैं, जो सोशल मीडिया अभियान चलाए जाते हैं, उसका जो हैशटैग है वो है इंस्पायर इंक्लूजन। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ये पंद्रह मार्च को होता है। और भारतीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब होता है? दिसंबर में होता है। किस तारीख को होता है आप बता सकते हैं कमेंट करके। वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे ये पंद्रह मार्च को होता है। दूसरा इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये पंद्रह मार्च को होता है। पहली बार 2023 में पिछले साल इसको मनाया जाना शुरू किया गया है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस ये सोलह मार्च को होता है। वैक्सीन फॉर ऑल इस बार थीम थी। सातवां वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस या सेवेंथ ग्लोबल रिसाइकलिंग डे अठारह मार्च को होता है। पहली बार 2018 में इसको शुरू किया गया था। इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस ये बीस मार्च को होता है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट भी इसी, इसी दिन आया करती जनरली मार्च में। रिकनेक्टिंग फॉर हैप्पीनेस इस बार थीम थी। वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे ये बीस मार्च को होता है। विश्व डाउन सिंड्रोम डे ये इक्कीस मार्च को होता है। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस या इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट इक्कीस मार्च को होता है। इस बार इसकी थीम थी forest and innovation, forest and innovation. पहली बार इसको मनाया जाना शुरू किया था दो हज़ार तेरह से। नस्ली भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये इक्कीस मार्च को होता है। एक सौ बारहवां बिहार दिवस ये बाईस मार्च को होता है। बिहार के लोगों के लिए, बीपीएससी देने वालों के लिए बहुत ज़रूरी है। इस बार कौन से नंबर का मनाया गया था? एक सौ बारहवां। ज़्यादा कोई खास थीम या सेलिब्रेशन यहाँ पर नहीं किया गया क्योंकि ये इलेक्शन का वर्ष है। इस बार की थीम है वोटर अवेयरनेस। बिहार दिवस कब से मनाया जाना शुरू किया लार्ज स्केल से, ध्यान रखिएगा किस साल से, ईयर 2010 से। वर्ल्ड वाटर डे ये 22 मार्च को होता है। वाटर फॉर पीस इस बार थीम थी। शहीद दिवस भारत में कई सारे होते हैं, जैसे सात दिन मनाए जाते हैं। तीस जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर, तेईस मार्च को, उन्नीस मई को, इक्कीस अक्टूबर को, सत्रह नवंबर को, उन्नीस नवंबर को, चौबीस नवंबर को। ठीक है, तो तीन स्वतंत्रता हमारे महान सेनानियों भगत सिंह, शिवराम राजगुरु, सुखदेव थापर को फांसी दी गई थी इस दिन, तो तेईस मार्च को शहीद दिवस मनाते हैं। विश्व मौसम विज्ञान दिवस तेईस मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे चौबीस मार्च को होता है। Yes we can end TB इसकी थीम है। भारत का लक्ष्य टीबी उन्मूलन का कब है, ध्यान रखिएगा 2025 है। हालांकि वर्ल्ड का क्या लक्ष्य है, 2030 है। वर्ल्ड थिएटर डे सत्ताईस मार्च को होता है। हम साइंस टेक पे आ जाते हैं। फ़ोनपे ने इंडस ऐप स्टोर लॉन्च किया है, मतलब एक कंपनी ने अपना एक अलग ऐप स्टोर लॉन्च किया है प्ले स्टोर की जगह। तो इंडस ऐप स्टोर में कई सारे भारतीय उपभोक्ताओं के लिए मोबाइल एप्लीकेशन और गेम्स उपलब्ध होंगे। भारत की पहली एआई शिक्षक रोबोट आइरिस को लॉन्च किया गया है। केरल के एक स्कूल के K T C T higher secondary school में तिरुवनंतपुरम में भारत का पहला एआई शिक्षक रोबोट लॉन्च किया है, जिस जो मतलब टीच कर सकेगा। इसका नाम रखा गया है आइरिस।
विश्व का पहला पूर्ण स्वायत्त एआई सॉफ्टवेयर इंजीनियर अभी आया है डेविन। अमेरिका के एक स्टार्टअप कंपनी कॉग्निशन ने बनाया है। ये कह सकते हैं full fledged AI software engineer है जो कोड वगैरह लिख सकता है। इसका निर्माण गिटहब, माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई ने मिलकर के किया है। ओपन एआई वही कंपनी है जिनका चैट जीपीटी है। भारत का पहला सेप्टिक सेप्टिक टैंक सफ़ाई रोबोट होमोसेप एटम ये लॉन्च किया गया। ये जैसे हम पहले भी आपको बता चुके हैं, लेकिन ऑफिशियली इसको लॉन्च किया गया है। होमोसेप एटम होमोसेप एटम क्या करेगा कि जो नाले में घुस करके रोबोट जो है ये क्लीनिंग कर सकेगा और मैनुअल स्केवेंजिंग को रोका जा सकेगा इससे। कई सारे लोग अभी भी मैनुअल स्केवेंजिंग की वजह से गैस इनहेल करने की वजह से या फिर वहाँ पर घुटन से दम तोड़ देते हैं। तो कोशिश की जा रही है कि इस तरीके की टेक्नोलॉजी लाई जाए कि किसी को मैनुअल स्केवेंजिंग ना करनी पड़े। इसको किसने डेवलप किया है? Indian Institute of Technology Madras के लोगों ने, या फिर वहाँ की जो इंक्यूबेटेड स्टार्टअप है उसने। होमोसेप एटम ये नाम है सेप्टिक टैंक क्लीनिंग रोबोट का। नासा ने वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एयर लेबोरेटरी अभी बिल्ड की है, फ्लाइंग लैब इसको कहा जा रहा है। डी सी एट विमान में इसको बनाया है। इसका उद्देश्य है वायु प्रदूषण के सैंपल्स कलेक्ट करना। ग्रोक चैटबॉट एलॉन मस्क द्वारा स्थापित एक्स ए आई कंपनी ने एक चैटबॉट बनाया है, ग्रोक चैटबॉट। भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित hepatitis A vaccine Havisure अभी लॉन्च किया गया है। किसने लॉन्च किया है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसका नाम है इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड आईआईएल, इसने बनाया है। India first indigenously developed hepatitis A vaccine इसको कहा जा रहा है। दो डोज में वैक्सीन दी जाएगी, एक डोज की कीमत यहाँ पर इक्कीस सौ पचास रुपये रखी गई है। भारत के पहले स्वदेशी पुनः प्रयोज्य प्रक्षेपण यान पुष्पक की सफल लैंडिंग की गई थी। इसरो ने 22 मार्च को कर्नाटक के चित्रदुर्ग के चिल्लाकेरे में एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज से पुष्पक नामक पुनः प्रयोज्य लॉन्च व्हीकल का यहाँ पे टेस्टिंग की है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं reusable launch vehicle vehicle R L V, इसका नाम पुष्पक रखा गया है। विश्व की पहली जेट सूट रेस इसका आयोजन हुआ था दुबई यूएई में। तो बस इतना काफ़ी है। अब आ जाते हैं हम लोग डिफेंस सेक्शन पे। डिफेंस सेक्शन पे आ जाएँगे हम लोग। डिफेंस सेक्शन में थर्ड मैरीटाइम एक्सरसाइज इंडिया और मलेशिया के बीच हुई थी, समुद्र लक्ष्मण नाम से होती है, इसको ध्यान रखिएगा। समुद्र लक्ष्मण किसके बीच? इंडिया और मलेशिया के बीच। फिर मल्टीनेशनल शांति प्रयास फोर्थ नामक एक्सरसाइज हुई थी, इसमें कई देशों ने पार्टिसिपेट किया था। इसको होस्ट किया था नेपाल ने, ठीक है, नेपाल ने इसको होस्ट किया था, कई सारे कंट्रीज ने इसमें भाग लिया था, सत्रह नेशंस ने पार्टिसिपेट किया था। इसमें यह आ सकता है कि शांति प्रयास को किसने होस्ट किया? नेपाल ने। नौसेना अभ्यास कटलास एक्सप्रेस, कटलास एक्सप्रेस कई बार पूछा जाता रहता है, इस बार ये हुआ है सीशेल्स में, पोर्ट विक्टोरिया सीशेल्स में। आईएनएस तीर ने इसमें पार्टिसिपेट किया था भारत की तरफ से, आईएनएस तीर ने।
Tri services exercise Shakti, Bharat Shakti नाम से हुई थी पोखरण रेंज राजस्थान में। भारत शक्ति का मतलब ये था कि जितनी भी हमारी फोर्सेस हैं, major army, navy, air force, इन सबने पार्टिसिपेट किया था पोखरण रेंज राजस्थान में और जॉइंट ट्राई एक्सरसाइज की थी। मतलब ये हमारी इंटरनल एक्सरसाइज थी, इसमें किसी किसी अदर नेशन या ऑर्गेनाइजेशन ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। Second India Mozambique Tanzania trilateral exercise Trilat, ये हुई थी तंजानिया और मोजाम्बिक में। इसमें भारत के जो दो जहाज शामिल हुए थे वो थे आईएनएस तीर और INS Sujata. Tenth military exercise Lamaiti, Lamaiti Seychelles के साथ हम लोग करते हैं। लमाइती का जो अर्थ होता है वहाँ की लैंग्वेज में वो दोस्ती होता है, तो लमाइती नाम से एक्सरसाइज हमारी भारतीय सेना किसके साथ करती है? सीशेल्स के रक्षा बलों के साथ। Inauguration of Chola Bhavan of naval war college. Naval war college जो गोवा स्थित है, यहाँ पर एक चोला डायनेस्टी के नाम पर आधारित एक चोला भवन का इनॉग्रेशन किया गया था हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। ऑपरेशन इंद्रावती, ऑपरेशन इंद्रावती विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने भारतीय सरकार की तरफ से अनाउंस किया था डोमिनिकन रिपब्लिक में हैती देश के अपने भारत के लोगों को ट्रांसफ़र करने के लिए। मतलब हैती, हैती में तो सिचुएशन बिगड़ रही थी, वहाँ से रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया था डोमिनिकन रिपब्लिक की मदद से। मतलब हैती के, हैती में जो भारतीय लोग हैं उनको डोमिनिका भेजा गया था डोमिनिकन रिपब्लिक की सरकार की सहायता से, और फिर उन्हें भारत लाया गया था। जो ऑपरेशन है ये काफ़ी पूछे जाते रहते हैं। तो ऑपरेशन इंद्रावती किस देश से भारत के लोगों को बाहर लाने के लिए था? हैती से। इसमें किस देश की सहायता ली गई थी? डोमिनिकन रिपब्लिक की। तो ये दो बातें ध्यान रखिएगा। भारतीय नौसेना में दो नए शैलो वाटरक्राफ्ट पोतों को शामिल किया गया है। दो शैलो वाटरक्राफ्ट जहाज़ों का नाम क्या है? एक का नाम है अग्रय और एक का नाम है अक्षय। तो ये दोनों क्या है? शैलो वाटरक्राफ्ट हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Inauguration of a new naval base INS Jatayu. INS Jatayu नामक एक नया नेवल बेस जो है इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? मिनिकॉय द्वीप, लक्षद्वीप में। इससे पहले लक्षद्वीप में कावरत्ती में एक हमारा नेवल बेस है और ये सेकंड नेवल बेस होगा लक्षद्वीप में, मिनिकॉय में। भारतीय नौसेना के नवनिर्मित मुख्यालय का उद्घाटन किया गया, उसका नाम रखा गया है नौसेना भवन। ये फर्स्ट इंडिपेंडेंट हेडक्वार्टर है नेवी का दिल्ली में, इसका नाम नौसेना भवन रखा गया है। नाम बहुत जेनरिक है लेकिन ये सब भी आ सकता है। फोर्थ ए ये जो है ये काफ़ी कोई ज़रूरी नहीं है, ये हम डिलीट करेंगे इसमें। ये वाला देखिए, multiple independently targetable re entry vehicle तकनीक के साथ घरेलू स्तर पर हमने अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है। और इस तरीके से हम US, United Kingdom, France, Russia और चाइना के बाद ऐसे कंट्री बन गए जिसके पास ये टेक्निक है। कौन सी टेक्निक?
Independently targetable re entry vehicle तकनीक हमारे पास आ गई है इन देशों के बाद, और इस मिशन का नाम क्या रखा गया था? मिशन दिव्यास्त्र। तो M I R B technology हमारे पास आ गई है, अग्नि फाइव मिसाइल हमें ये है, और इसका हमने टेस्ट कहाँ से किया? ओडिशा कोस्ट से, तो ये ध्यान रखिएगा। obituaries हम लोग देख लेते हैं। मार्च मंथ 2024 की अजीज कुरैशी, उत्तर प्रदेश, मिजोरम और उत्तराखंड के पूर्व राज्यपाल और कांग्रेस नेता, तिरासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था। सादी मोहम्मद रविंद्र संगीत गायक ही नहीं रहे। पॉल अलेक्जेंडर, इनको पोलियो पॉल कहा जाता है, तो पोलियो से ग्रस्त ये व्यक्ति आयरन लंग में जो सपोर्ट सिस्टम होता है उसमें काफ़ी दिन उन्होंने व्यतीत किए, काफ़ी साल, और फाइनली इनका निधन हुआ है अठहत्तर वर्ष की आयु में। Lakshmi Narayan Das, former chief of Indian navy, ये रमन मैग्सेसे पुरस्कार सम्मानित किए जा चुके थे 2004 में। Swami Smaranananda Maharaj, president of Ramakrishna Mission, ये नहीं रहे। obituaries में इतना काफ़ी है, अब आ जाएंगे स्कीम्स कैंपेन पर। भारत की पहली ऑटोमोबाइल इन प्लांट यानी संयंत्र के अंदर रेलवे साइडिंग परियोजना का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने किया था। ये कहाँ पे लगाया गया है? गुजरात के मेहसाणा जिले में। मारुति सुजुकी का भारत का पहला automobile in plant railway siding project ये शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? जाहिर सी बात है एमिशन कम करना। परियोजना का पूर्ण रूप होने के पश्चात पंद्रह स्थानों तक सालाना तीन लाख कारों को भेजा जा सकता है। तो फ्यूल की यहाँ पर खपत कम की जाती है रेलवे साइडिंग प्रोजेक्ट से, और जीरो कार्बन एमिशन का जो हमारा टारगेट है लॉन्ग टर्म का, उसको अचीव करना इसका लक्ष्य है। तो किस कंपनी का है? मारुति सुजुकी ने ये भारत का पहला रेलवे साइडिंग प्रोजेक्ट यहाँ पे शुरू किया है, in plant railway siding project. पशु कल्याण पहल वंतारा। वंतारा ये सरकारी पहल नहीं है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड और रिलायंस फाउंडेशन ने शुरू की है। तो कुल मिलाकर अंबानी जी के परिवार की ये पहल है। इसका उद्देश्य है भारत विदेश दोनों के विदेशी दोनों प्रकार के जो घायल और लुप्त प्राय जानवर जो हैं उनकी देखभाल करना, उपचार करना, उनका रिहेबिलेशन करना। वंतारा गुजरात में रिलायंस के जामनगर रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स के भीतर जो ग्रीन बेल्ट बनी है वहाँ पे तीन सौ एकड़ के विशाल स्थान को जंगल जैसे वातावरण में बदल दिया गया है, जिससे जानवरों को एक्चुअल कंडीशंस में रिहेबिलेट किया जा सके, उन्हें ये ना लगे कि उनको उनके अधिवास से बाहर ले जाया गया है। तो हैबिटेट जैसा उनको अनुभव दिया जा सके, इस वजह से एक पूरा जंगल यहाँ पे क्रिएट किया गया है। इसी को वंतारा इनिशिएटिव बोला जा रहा है। मिशन 414 अभियान ये इलेक्शन कमीशन ने शुरू किया है हिमाचल प्रदेश में, जहाँ पर बहुत कम वोटिंग होती है, साठ परसेंट से कम वोटिंग जहाँ पर होती है, वहाँ पर मतदान प्रतिशत बढ़ाना लक्ष्य रखा गया है मिशन 414 के लिए। तो मिशन 414 किस स्टेट के लिए शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश के लिए, ध्यान रखिएगा। हिमाचल प्रदेश में कुछ विधानसभा सीटें खाली हुई हैं, तो उसका भी चुनाव लोकसभा चुनाव के साथ होगा, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद जल शक्ति अभियान catch the rain. Catch the rain हर साल चलता है, मानसून से पहले आपको पता है। इस बार इसकी थीम है नारी शक्ति से जल शक्ति। 9 मार्च 2024 को कैच द रेन अभियान के पांचवें संस्करण की शुरुआत की है। ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा एडिशन है कैच द रेन का, फिफ्थ है।
She research network India या सी रिसर्च नेटवर्क इंडिया को शेरनी पहल भी कहा जा रहा है। ये सूचना और पुस्तक नेटवर्क केंद्र विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी की पहल है, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की शेरनी इनिशिएटिव। शेरनी इनिशिएटिव का लक्ष्य है कि इक्वल रिप्रेजेंटेशन वुमेन साइंटिस्ट को मिले वेरियस रिसर्च फ़ील्ड में। ठीक है, तो ये विमेन साइंटिस्ट के लिए स्कीम है बेसिकली शेरनी। नमस्ते योजना ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की है, ये काफ़ी समय से चल रही है। नमस्ते का फुल फॉर्म है national action for mechanised sanitation ecosystem. Mechanised sanitation पर लगातार बात होती हुई आ रही है क्योंकि जो मैनुअल स्कैवेंजिंग होती है, ठीक है, तो उसमें कई सारे लोग मर जाते हैं गैस वगैरह इनहेल करने से और कई मौतें ऐसी रजिस्टर की गई हैं। तो नमस्ते स्कीम का उद्देश्य है कि जितना भी स्कैवेंजिंग होती है, नाले वगैरह साफ करवाने भी होते हैं, तो उनको मशीनों के माध्यम से किया जाए, मैकेनाइज्ड प्रोसेस हो, लोगों को नाले के भीतर ना उतरना पड़े। तो सेप्टिक टैंक की सफाई होती है, सीवर लाइन्स की जो सफाई होती है, उसमें डायरेक्ट लोगों को ना उतरना पड़े, इसके लिए ये मैकेनाइज्ड कह सकते हैं मैकेनाइज्ड सैनिटेशन को इम्प्रूव करने के लिए, इन्हेंस करने के लिए नमस्ते योजना है, लॉन्ग टर्म योजना है। इसको किस मंत्रालय के अंतर्गत चलाया जाता है? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय और आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से चलाया जाता है, क्योंकि समाज सामाजिक अधिकारिता इंश्योर करने का काम सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय का और आवास एवं शहरी मंत्रालय प्लानिंग और अर्बन जो सिस्टम है उससे संबंधित है। तो सीवर लाइन्स और सेप्टिक टैंक से किसके अंतर्गत आता है? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत। आदित्य स्कीम ये रक्षा मंत्रालय की है। तो एक तो ये क्वेश्चन हो सकता है, आदित्य स्कीम जो किस मिनिस्ट्री की है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की। आदित्य का फुल फॉर्म यहाँ पर क्या है? आदित्य का फुल फॉर्म है यहाँ पर acing development of innovative technologies with iDEX. Aditi scheme उद्देश्य क्या है? उद्देश्य जितना लिखा हुआ है बस उतना समझिए। Promote innovations in critical and strategic defence technologies. Critical और स्ट्रैटेजिक डिफेंस टेक्नोलॉजीज में भारत अभी बहुत पीछे है, तो इसको इम्प्रूव करने के लिए आदित्य स्कीम लॉन्च की गई है, ये बस ध्यान रखिए। इसमें रक्षा मंत्रालय की स्कीम है। आध्यात्मिकता के अनुभव आध्यात्मिकता का अनुभव परियोजना, experience spirituality, experience of spirituality project, ये पर्यटन मंत्रालय का है। स्वदेश दर्शन 2.0 के तहत इसको कहाँ पे लॉन्च किया? चित्रकूट घाट पर। चित्रकूट घाट उत्तर प्रदेश में आध्यात्म का अनुभव परियोजना का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने किया था 7 मार्च को। राज्य की स्कीमों के बारे में देखें तो मुख्यमंत्री वायोश्री योजना ये महाराष्ट्र सरकार लाई है। पैंसठ वर्ष से आयु के जो लोग हैं महाराष्ट्र में जो रहते हैं उनको पेंशन या फिर कह सकते हैं प्रतिवर्ष कुछ बेसिक सहायता दी जाएगी। तीन हज़ार रुपये धनराशि यहाँ पर प्रतिवर्ष दी जाएगी, मतलब एक साल में तीन हज़ार रुपये ये देंगे। वन मित्र योजना ये हरियाणा गवर्नमेंट की है, ये वन मित्र के रूप में नियुक्त करेगी कुछ ऐसे पर्सन्स को जो वॉलंटियर के रूप में काम करेंगे और जो पौधे लगाएंगे बेसिकली। एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम वार्षिक आय है तो वो लोग सदस्य वन मित्र बन सकते हैं। पिछहत्तर सौ वन मित्रों का रजिस्ट्रेशन यहाँ पर शुरुआत में किया जाएगा। एक हज़ार पौधे एक वन मित्र लगाएगा और उसको कुछ यहाँ पे कह सकते हैं बेनिफिट भी दिया जाएगा हरियाणा सरकार के द्वारा। कलाइंगनर स्पोर्ट्स किट परियोजना ये कलाइंगनर के नाम पर रखी गई है। कलाइंगनर कौन? कलाइंगनर है करुणानिधि, करुणानिधि, दिवंगत करुणानिधि के नाम पर रखा गया है, पूर्व मुख्यमंत्री तमिलनाडु के, उनके नाम पर ये Kalaignar sports kit scheme launch की गई। तमिलनाडु के लोगों को sports किट उपलब्ध कराई जाएंगी कुल मिलाकर के। तो sports kits free of cost Tamil Nadu के लोगों को पंचायत लेवल पर डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी कलाइगनर sports किट पहल के तहत। झारखंड विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना, विधवाओं का पुनर्विवाह कराने के लिए झारखंड गवर्नमेंट ये स्कीम लाई है। इसके तहत दो लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि विधवा महिलाओं की विवाह के लिए, पुनर्विवाह के लिए बेसिकली खर्च की जाएगी या दिया जाएगा उन्हें लाभ इसका। इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की है। बहुत सिमिलर इसके टर्म्स एंड कंडीशन है। अठारह से साठ वर्ष की आयु की पात्र महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। जैसे लाडली बहना चलती है, लाडली बहना ये चलती है कहाँ पर, एमपी में, ठीक है। ऐसे ही छत्तीसगढ़ में महतारी वंदना योजना आई है, तो उसी के तहत या उसी के तर्ज पर ये योजना लाई गई है, इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि। sports में आ जाते हैं। sports में पहली बिम्स्टेक एक्वेटिक चैंपियनशिप इसका आयोजन हुआ था Shyama Prasad Mukherjee swimming pool complex New Delhi में। न्यू दिल्ली वेन्यू है। भारत ने इसमें कुल मिलाकर पदक जीते थे चौवन और तालिका में शीर्ष पर रहा था, थाईलैंड यहाँ पर सेकंड पर रहा था, तो बस ये जरूरी है। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारत के ध्वजवाहक यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं, ये हैं टेन, table tennis player Sharath Kamal, Sharath Kamal. इसके अलावा एम सी मैरी कॉम को शेफ डी मिशन भारत की तरफ से नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड एक बार फिर से बन गया है। हमने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, जब एशियन गेम्स चल रहे थे तो नेपाल के ही कुशल मल्ल, नेपाल के कुशल मल्ल ने मंगोलिया के खिलाफ चौंतीस गेंद में जो है शतक लगाया था। लेकिन अब ये रिकॉर्ड भी टूट गया है, क्योंकि नेपाल के खिलाफ नामीबिया के एक बैट्समैन ने मात्र 33 गेंदों पर शतक जड़ दिया है। मात्र 33 गेंदों में शतक लगा करके टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड यहाँ पर बना लिया है जॉन निकॉल लॉफ्टी ईटन ने। इनका नाम ध्यान रखिएगा, जॉन निकॉल लॉफ्टी ईटन, ये नामीबिया के बैट्समैन है और किसके खिलाफ लगाया है? नेपाल के खिलाफ। तो ये ध्यान रखिएगा। रणजी ट्रॉफी 2023-24 का विजेता कौन रहा है? मुंबई रहा है और उपविजेता यहाँ पर रहा है विदर्भ। 700 टेस्ट क्रिकेट में विकेट लेने वाले विश्व के पहले तेज गेंदबाज बने हैं जेम्स एंडरसन। विश्व के पहले तेज गेंदबाज, ये तेज टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विश्व में अगर देखें सबसे ज़्यादा विकेट किसके हैं? मुरलीधरन के हैं, वो स्पिन बॉलर हैं, वो तेज गेंदबाज नहीं है। तो इंग्लैंड की तरफ से और पूरे विश्व में पहले तेज गेंदबाज जिन्होंने 700 विकेट पूरे किए हैं वो बन गए हैं जेम्स एंडरसन। अपना सात सौवां विकेट इन्होंने किसके खिलाफ लिया था? भारत के खिलाफ। भारत के खिलाफ इन्होंने कुलदीप यादव का विकेट लिया था। इसके बाद विमेन प्रीमियर लीग का आयोजन हुआ था, डब्ल्यू पी एल जो होता है I P L की तर्ज पे। इसमें रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने दिल्ली कैपिटल्स को आठ विकेट से हरा करके ये टूर्नामेंट जीता था 2024 वाला। दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान है मेग लेनिंग और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की कप्तान है स्मृति मंधाना। फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच रही थी सोफी मेलिनक्स।
पहला डे नाइट महिला एशेज टेस्ट सीरीज का मैच ये मेलबर्न में दो फेब 2025 तक खेला जाएगा। तीस जनवरी से दो फेब दो फेब 2025 तक ये खेला जाएगा। पुरुषों की राष्ट्रीय दृष्टिबाधित T twenty cricket tournament Nagesh trophy. Nagesh trophy का आयोजन किया गया था, इसमें विजेता रहा था कर्नाटक और उप विजेता रहा था आंध्र प्रदेश। फुटबॉल में अगर देखें तो संतोष ट्रॉफी का आयोजन हुआ था भारत में, विजेता यहाँ पर सर्विसेज रहा था, उप विजेता यहाँ पे गोवा रहा था। पहला फ्री स्टाइल शतरंज जी ओ ए टी चैलेंज, इसको जीता था मैग्नस कार्लसन ने, हराया था फेबियानो कारुआना को। लोकसभा चुनाव के लिए दिव्यांग श्रेणी में राष्ट्रीय आइकन घोषित किया गया है शीतल देवी को। शीतल देवी को आर्मलेस आर्चर के नाम से भी जाना जाता है। चौथा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ था असम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम, कुल मिलाकर सात उत्तर पूर्वी राज्यों में हुआ था। उत्तर पूर्वी राज्यों में पहली बार खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स हुए थे। शुभंकर इसका था अष्टलक्ष्मी, जो कि एक तितली की प्रजाति है। कुल खेलों का आयोजन हुआ था बीस। और टॉप थ्री यूनिवर्सिटीज़ की बात कर लें तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी टॉप पर, लवली प्रोफेशनल सेकंड पर और गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी ये थर्ड पर। बस इतना यहाँ पे काफ़ी होगा। मैस्कॉट वगैरह इसका जरूर देख लीजिएगा। अष्टलक्ष्मी एक बटरफ्लाई। दसवीं प्रो कबड्डी लीग 2023-24 इसके विजेता रहे थे पुनेरी पलटन और उप विजेता यहाँ पर टीम रही थी हरियाणा स्टीलर्स। पुनेरी पलटन की जो कप्तान है उसका नाम है असलम इनामदार। समिट्स में देख लेते हैं मार्च मंथ में बत्तीसवां नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला, इसका आयोजन हुआ था दिल्ली में। इसका अतिथि देश जो था वो सऊदी अरब था और इस बार इसकी थीम थी मल्टीलिंगुअल इंडिया लिविंग ट्रेडिशन, बहुभाषी भारत एक जीवंत परंपरा। दिल्ली पुस्तक मेला काफ़ी ज़रूरी होता है, पूछ लिया जाता है, तो अतिथि देश और विषय जरूर ध्यान रखिएगा इसमें। इसका आयोजन किसने किया था? एनबीटी ने, जो शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, national book trust. International maritime conference ये विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में ये आ, हुआ था 22 फरवरी 2024 को। महासागरों में साझेदार सहयोग तालमेल विकास यानी partners across oceans collaboration synergy growth ही थीम थी। वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी ने इसका उद्घाटन किया था विशाखापट्टनम में। Fourth SCO startup forum, SCO startup forum के चौथे संस्करण का आयोजन हुआ था नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में। इस बार एससीओ की अध्यक्षता किसके पास है आप कमेंट करके बताइए, मैं हर बार वीडियो में बताता हूँ, इस बार आप बताइए। विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम का आयोजन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पीएम मोदी जी ने अटेंड किया था। बारह बरसिंगसर में जो solar power plant, thermal power plant है, यहाँ पर एक सोलर परियोजना की आधारशिला रखी गई है। खातीपुरा रेलवे स्टेशन का उद्घाटन भी, लोकार्पण बेसिकली किया गया था पीएम मोदी जी के द्वारा। सतत विकास लक्ष्यों में तेजी लाने पर राष्ट्रीय सम्मेलन नीति आयोग द्वारा आयोजित ये किया गया था जयपुर राजस्थान में। तो एक तो वेन्यू ही इंपॉर्टेंट हो गई इसमें, और साथ ही यहाँ पे कुछ पोर्टल शुरू किए गए थे, जैसे एसडीजी नॉलेज हब ये राजस्थान सरकार का खाद्य व पोषण सुरक्षा विश्लेषण डैशबोर्ड और S D G two zero hunger dashboard इसकी शुरुआत की गई थी। तो zero hunger dashboard, S D G knowledge hub की शुरुआत कहाँ पे की गई? राजस्थान जयपुर में। India tech aid chips for Viksit Bharat programme video conferencing के माध्यम से पीएम मोदी जी ने अटेंड किया था। एक दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए की तीन सेमीकंडक्टर परियोजनाओं का शिलान्यास किया। ये तीन परियोजनाएं कहाँ पे स्थापित की जाएंगी? एक तो मोरीगांव में, असम में, मोरीगांव असम, या दूसरी धोलेरा गुजरात में और तीसरी साणंद गुजरात में। तो दो गुजरात में, एक असम में। विकसित भारत विकसित मध्य प्रदेश कार्यक्रम ये आयोजित हुआ था भोपाल में, इसको पीएम मोदी जी ने अटेंड किया था। साथ ही एक मार्च 2024 को मध्य प्रदेश के धार्मिक शहर उज्जैन के जंतर मंतर पर पिचासी फीट ऊंचे टावर पर जो विश्व की सब पहली वैदिक घड़ी लगाई गई है, इसका उद्घाटन किया था। ये वैदिक हिंदू पंचांग के अनुसार समय दिखाती है। तीसरा लोकतंत्र सम्मेलन थर्ड डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी समिट, इसका आयोजन सियोल में हुआ था, साउथ कोरिया में। और पहली बार डेमोक्रेसी समिट का आयोजन अमेरिका से बाहर आयोजित किया गया था, ये एक ज़रूरी बात है, पूछी जा सकती है। सियोल साउथ कोरिया में ये हुआ था, साउथ अफ्रीका मैंने शायद बोल दिया, साउथ कोरिया में हुआ था सियोल में। होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग ये न्यू दिल्ली में हुआ था। किसके किसके बीच होता है homeland security dialogue? India America के बीच होता है, ये ध्यान रखिएगा। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस ये बार्सिलोना स्पेन में हुई थी, बार्सिलोना स्पेन में। Thirteenth W T O ministerial conference ये अबू धाबी यूएई में हुई थी। विश्व व्यापार संगठन की तेरहवीं मंत्री स्तरीय सम्मेलन बैठक ये हुई थी यूएई में, अबू धाबी में। इंडिया और ब्राजील का टू प्लस टू डायलॉग पहली बार हुआ था। Two plus two dialogue Bharat कई देशों के साथ अब करने लगा है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, पहले खाली यूएस के साथ होता था, यूके के साथ भी होता है, ब्राज़ील के साथ भी यहाँ पर पहली बार हुआ है। बिम्स्टेक फैकल्टी एक्सचेंज प्रोग्राम ये हुआ था ढाका बांग्लादेश में, बस इतना ज़रूरी है। वर्ल्ड डिफेंस शो 2024 इसका आयोजन हुआ था रियाद सऊदी अरब में। रैंक्स रिपोर्ट इंडेक्स काफ़ी आते हैं मार्च मंथ में, इसको देख लेते हैं। जैसे इंडियन एक्सप्रेस के सौ सबसे शक्तिशाली भारतीयों की सूची आई थी, इसमें टॉप टेन में अगर देखें तो पहले पर मोदी जी, फिर अमित शाह, फिर मोहन भागवत, फिर डी वाई चंद्रचूड़, एस जयशंकर, योगी आदित्यनाथ जी, इन सब का नाम दिया हुआ है। गौतम अडानी जो है टेंथ पर रखे गए हैं। तो ये टॉप टेन एक बार देख लेंगे तो इतना काफ़ी है। इसके बाद बौद्धिक संपदा सूचकांक आया है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से। हमेशा ही यूएस अपने आप को टॉप पर रखता है, यूके सेकंड पर, फ्रांस थर्ड पर है। भारत ब्रिक्स देश में और ब्रिक्स देश ब्रिक्स देश का सदस्य है और कह सकते हैं बयालीसवें स्थान पर है ओवरऑल। ठीक है, इंडिया की रैंक क्या है? बयालीसवीं है 2023 में। 2023, 2023 में कितनी थी? बयालीसवीं 2023 में भी थी और बयालीसवीं इसमें भी है। तो मतलब इंडिया की रैंक चेंज नहीं हुई है पिछले साल की तुलना में, याद रख सकते हैं। पचपन देश इसमें शामिल किए जाते हैं।
आगे बढ़ेंगे हम लोग। एयरपोर्ट ग्राहक संतुष्टि सर्वे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने कराया था कि टॉप टेन एयरपोर्ट जिसमें ग्राहक संतुष्ट हैं, तो टॉप पर है भोपाल एयरपोर्ट, फिर गोरखपुर है, उदयपुर, जम्मू और देहरादून, ये तीनों सेकंड पर हैं, फिर राजमुंद्री एयरपोर्ट, ठीक है, जो आपके मतलब कहते हैं स्टेट में आते हैं उनके नाम ध्यान रखिएगा, जैसे कानपुर नाइन्थ पर है, प्रयागराज टेंथ पर है, तो ये एक बार देख सकते हैं। अलग अलग अपने अपने राज्यों का देखिए इसमें। आगे है डी एच एल वैश्विक कनेक्टेडनेस रिपोर्ट, डीएचएल और New York University Stern School of Business के द्वारा जारी की गई थी। सबसे कनेक्टेड कंट्रीज़ की लिस्ट में टॉप पर है सिंगापुर, फिर नीदरलैंड, फिर आयरलैंड। भारत का स्थान इसमें है बासठवां, सिक्सटी टू। इंडिया की रैंक 2022 की इंडेक्स में थी 67। छठवीं वैश्विक वायु गुणवत्ता रिपोर्ट आई I Q air के द्वारा। 2023 में शीर्ष तीन सबसे प्रदूषित देशों में टॉप पर है बांग्लादेश, सेकंड पर पाकिस्तान, थर्ड पर इंडिया। और सबसे प्रदूषित भारतीय शहरों की बात करें तो बेगूसराय टॉप पर रखा गया है, कोई बड़ा शहर नहीं। दिल्ली थर्ड पर आ गया, गुवाहाटी सेकंड पर है और लाहौर यहाँ पे फिफ्थ पर है, अगर वैश्विक स्तर पर सबसे प्रदूषित शहरों की बात करें तो। मतलब सबसे प्रदूषित शहरों में पूरे विश्व में टॉप पर इन्होंने बेगूसराय को रख दिया है। क्या बेगूसराय से कोई व्यक्ति देख रहा है? आपको क्या लगता है, ऐसा ही है इनकी रिपोर्ट? कुल 134 देशों का डेटा इन्होंने शामिल किया था। आगे बढ़ते हैं, लैंगिक असमानता सूचकांक यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टॉप टेन मैंने लिया है क्योंकि कई बार टेन से भी पूछ लेते हैं। भारत का स्थान 108वां है, एक तो ये याद रखना है। इंडिया की रैंक 2021 में कितनी थी? 122। और तो इंडिया की रैंक थोड़ी इंप्रूव हुई है कह सकते हैं। टॉप पर डेनमार्क, फिर नॉर्वे, फिर स्विट्जरलैंड, स्वीडन, नीदरलैंड, फिनलैंड, मतलब ज़्यादातर टॉप पर कौन से देश हैं जहाँ पर असमानता कम है, इनके हिसाब से यूरोपियन कंट्री हैं। फिर सेवन्थ पर संयुक्त अरब अमीरात है, फिर सिंगापुर, फिर आइसलैंड, फिर लग्जमबर्ग। इसके बाद मानव विकास सूचकांक आया, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इंडेक्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं बार बार बोल रहा हूँ तो इसका मतलब आपको रट लेना है। टॉप टेन देखिए, इसमें स्विट्जरलैंड टॉप पर, नॉर्वे सेकंड पर, आइसलैंड थर्ड पर, हांगकांग और चीन ये दोनों फोर्थ पर, और डेनमार्क और स्वीडन दोनों ये एक साथ फिफ्थ पर। जर्मनी आयरलैंड ये सेवन्थ पर है, सिक्स्थ पर कोई नहीं है, ये नंबरिंग मिस्टेक नहीं, ध्यान रखिएगा, सिक्स्थ पर कोई कंट्री रैंक नहीं दिया गया है। फिर सेवन्थ पर जर्मनी आयरलैंड संयुक्त रूप से, सिंगापुर नाइन्थ पर, ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड ये टेंथ पर हैं, ठीक है। टॉप टेन अच्छे से देख लीजिए, इसमें भारत का स्थान अच्छे से देख लीजिए, एक सौ चौंतीसवां है। ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2023-24 कहा जा रहा है, ध्यान रखिएगा, 2023-24 इसी तरीके से आपके एग्जाम में भी आएगा। अगर आपसे पूछें ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पिछला कौन सा था, तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 वाला नहीं कहेंगे, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2021 वाला कहेंगे, लास्ट था, ठीक है। तो मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत का स्थान क्या था, एक सौ पैंतीसवां, और 2023-24 वाले में कितना आया, एक सौ चौंतीसवां। तो ये आपको ध्यान रखना है। जरा भी इसमें 22 को अगर आपने घुसेड़ा तो आप जो है कंफ्यूज हो जाएंगे निश्चित तौर पर। तो लास्ट इंडेक्स कौन सा था, 2021 वाला, प्रेजेंट कौन सा, 2023-24 वाला। दो हज़ार तेईस चौबीस में इंडिया की रैंक है एक सौ चौंतीसवीं और भारत का स्थान 2021 वाले में कितना था, एक सौ पैंतीसवां।
तो इतना याद रखना काफ़ी है। बाकी इसके इंडिकेटर्स कितने होते हैं? चार होते हैं, डायमेंशन तीन होते हैं। इसके बारे में mcq सेक्शन में बात करेंगे हम लोग। ये रैंकिंग अच्छे से नोट कर लीजिए। चाइना वगैरह की रैंकिंग भी एक बार देख लीजिएगा, भारत के पड़ोसी देशों की। वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट भी आती है 2024 की आ चुकी है। भारत का स्थान इसमें एक सौ है, वन टू सिक्स, एक सौ तैंतालीस देश इसमें शामिल किए गए थे। और भारत का स्थान बदला नहीं 2023 में भी एक सौ छब्बीसवां था, ठीक है। तो ये हो गया। इसको जारी कौन करता है? गैलप नामक institute, Oxford wellbeing research institute, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क इसको जारी जारी करता है। और टॉप पर है, लगातार सातवीं बार फिनलैंड टॉप पर है, डेनमार्क यहाँ पर सेकंड पर, आइसलैंड थर्ड पर। सबसे पीसफुल अगर रीजन की बात करें तो कौन सा इनके हिसाब से? यूरोप है। Most peaceful region, most happy region कह सकते हैं। इसके बाद आ जाएंगे हम लोग अगले इंडेक्स पर। विश्व के शीर्ष हथियार आयातक देशों की सूची आई है Stockholm international peace research institute के द्वारा। लगातार पाँच वर्षों से भारत विश्व का सबसे बड़ा हथियार आयातक राष्ट्र बना हुआ है। भारत को सबसे ज़्यादा हथियार सप्लाई करने का काम कौन सा देश करता है? रशिया। ये एक हो गया। पांच सबसे बड़े हथियार निर्यातक राष्ट्र कौन से हैं? यूएस टॉप पर है, फर्स्ट पर, फिर रशिया सेकंड पर है, फ्रांस यहाँ पर थर्ड पर है और चाइना यहाँ पर फोर्थ पर है। डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2024 की वीडम इंस्टीट्यूट ने जारी की थी और इसमें तेजी से निरंकुश शासन व्यवस्था की तरफ बढ़ने वाले शीर्ष तीन देशों में टॉप पर भारत को रखा था, फिर मैक्सिको को, फिर साउथ कोरिया को। तो ये बस ध्यान रखना है आपको। 2018 में इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की नकारात्मक श्रेणी में भारत को रखा गया था और भारत का स्टेटस इन्होंने लगातार खराब होते हुए बताया गया है। ग्लोबल क्लाइमेट रिपोर्ट आती है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। 2023 को इन्होंने अब तक का सबसे गर्म वर्ष घोषित किया था। वैश्विक व्यापार अवलोकन 2023 और 2024 आउटलुक रिपोर्ट ये अंकटाड के द्वारा आती है। ग्लोबल ट्रेड ओवरव्यू किसके द्वारा जारी किया जाता है? अंकटाड के द्वारा। बस इतना ही एग्जाम में पूछ सकते हैं। ग्लोबल रिच लिस्ट 2024 की आ चुकी है हुरून रिसर्च के द्वारा। इसमें एक डेटा आया है कि मुंबई में बीजिंग की तुलना में अब संख्या में ज़्यादा अरबपति यहाँ पर रहते हैं। तो बस ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी। वैसे चाइना में बिलियनियर्स की संख्या हमारे इंडिया की तुलना में ज़्यादा, लेकिन अगर सिर्फ एक शहर मुंबई और बीजिंग को कंपेयर करें तो मुंबई का पलड़ा इस बार भारी आया है। तो mcq सेक्शन पर आ जाएंगे हम लोग। mcq में सबसे पहला mcq है विश्व के सबसे बड़े क्रूज जहाज के बारे में, जिसका नाम आइकन ऑफ द सीज रखा गया है। आइकन ऑफ द सीज के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं, लेकिन इसने अपनी पहली यात्रा शुरू कर दी थी। मेडन वॉयज जो कहाँ शुरू की है? मायामी पोर्ट से, यूनाइटेड स्टेट्स से शुरू की है। यूनाइटेड स्टेट्स के वर्जिन आइलैंड तक ये जाएगा। लियोनेल मेसी ने ऑफिशियली इसको नेम दिया था आइकन ऑफ द सीज, और लियोनेल मेसी ही इसके आइकन बने हैं। तो Lionel Messi icon of the seas के आइकन है। अप्रॉक्सीमेट यहाँ पे लेंथ है 1200 फीट, हाइट 20 फ्लोर की और वेट यहाँ पे इतने टन का है करीब। वेट वगैरह तो नहीं याद रखिए, हाइट वगैरह लेंथ देख सकते हैं। तीन सौ पैंसठ मीटर लंबी इसको बताया जा रहा है और इसका निर्माण हालाँकि कहाँ हुआ है? फिनलैंड में हुआ है, ये याद रख सकते हैं। इसमें हमसे पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सारे स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा डी, उपर्युक्त सभी। 23 जनवरी से 31 जनवरी 2024 के मध्य पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारत पर्व का आयोजन कहाँ पे किया गया था? भारत पर्व का आयोजन किया गया था दिल्ली में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। भारत पर्व का आयोजन कब से हो रहा है लगातार? 2016 से। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी। फरवरी 2024 में केंद्र सरकार ने रूफटॉप सोलर सेटअप के माध्यम से एक करोड़ घरों को मासिक कितने यूनिट मुफ्त बिजली उपलब्ध कराने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना शुरू की थी? इस पर हम बात कर चुके हैं। एक करोड़ हाउस होल्ड्स में सोलर रूफटॉप सेटअप के माध्यम से 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली दी जाने की बात कही गई है। 300 यूनिट से ज़्यादा भी आप गेन कर सकते हैं बड़ा पैनल लगा करके, लेकिन फिर उसमें कॉस्ट देना पड़ेगा। 300 यूनिट तक बिजली जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, ऑप्शन नंबर ए। हालाँकि ये चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है कि सोलर पैनल का जो इंस्टॉलेशन है, जो सोलर पैनल आपके रूफटॉप में लगेगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, उस पर सरकार देगी सब्सिडी, ठीक है। उसमें भी अलग अलग चीज़ें बताई गई हैं, जैसे दो किलोवाट का अगर पैनल है तो उसमें सब्सिडी कितने मिलेगी? साठ परसेंट मिलेगी। एक किलोवाट का है तो पचहत्तर परसेंट, और जितना भी किलोवाट बढ़ता जाएगा उतने सब्सिडी यहाँ पे कम होती जाएगी इस तरीके से। जनवरी मंथ 2024 में निम्नलिखित में से किसने असम के डिब्रूगढ़ में 100 बिस्तरों वाले योग और प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल के साथ केंद्रीय योग और प्राकृतिक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान की आधारशिला रखी? तो central yoga and naturopathy research institute और सौ बेड वाला जो योगा और नेचुरोपैथी हॉस्पिटल है डिब्रूगढ़ असम में खोला गया है। आपको पता है जो इंस्टीट्यूट्स और रिसर्च रिसर्च इंस्टीट्यूट्स होते हैं उनकी लोकेशन इंपॉर्टेंट होती है, कोई नया खोला जाए तो वो हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। तो किसने इसका इनॉग्रेट किया है हम, हमको बताना है। तो बी और सी, सर्बानंद सोनोवाल, हिमंता बिस्वा शर्मा ने किया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा D, more than one of the above, answer यहाँ पर हो जाएगा डी। अगले सवाल पर आ जाएंगे। दिसंबर 2023 तक भारत की सौर ऊर्जा क्षमता लगभग तिहत्तर गीगावाट बताई गई है। सौर ऊर्जा क्षमता के मामले में भारत के शीर्ष दो राज्य कौन से हैं? तो शीर्ष दो राज्य प्रेडिक्ट करना आसान है, पहले तो राजस्थान होगा और सेकंड वाला होगा गुजरात। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। और अगर आपसे पूछे रूफ टॉप सोलर इंस्टॉलेशन के मामले में, यानी कि छत पर जो रूफ टॉप सोलर इंस्टॉलेशन लगा है, पैनल लगे हैं, उसके मामले में टॉप पर कौन है? राजस्थान, उसमें भी टॉप पर है। बिहार, महाराष्ट्र इसमें आपकी जगह सेकंड पे आ जाएगा। रूफ टॉप के मामले में सेकंड पर महाराष्ट्र है। हालांकि total solar power installation capacity के मामले में फर्स्ट पर राजस्थान है और सेकंड पर गुजरात है। और तिहत्तर गीगावाट भारत क्या, भारत की सोलर पावर कैपेसिटी हो चुकी है आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार दिसंबर 2023 तक। इनमें से किस स्टेट गवर्नमेंट ने इंडिया का पहला government owned OTT platform launch किया है? India first government owned OTT platform जिसका नाम सी स्पेस है, इसको लॉन्च किया है केरल ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। केरल के बारे में आपको ध्यान रखना है कि केरल साथ ही साथ पहला ऐसा राज्य भी है जिसके पास अपनी खुद की इंटरनेट ब्रॉडबैंड सर्विस है, जिसका नाम है K FON, K FON Kerala fibre optics network.
आगे बढ़ते हैं हम लोग, राष्ट्रीय बागवानी मेला 2024 के बारे में गलत कथन का यहाँ पर चयन करना है। पहला कथन है कि 5 से 7 मार्च तक भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान द्वारा नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगी रॉन्ग, क्योंकि राष्ट्रीय बागवानी अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? आई I H R ये बेंगलुरु में, हसरघट्टा बेंगलुरु में, तो दिल्ली में तो हो ही नहीं सकता, तो ये रॉन्ग है। सेकंड है कि next gen technology led horticulture sustainable development, ये इसकी थीम थी, ये सही हो गया। और थर्ड है कि इसमें इनोवेशन और फार्मर इनकम ग्रोथ के लिए वाटर कंजर्वेशन के और सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस से संबंधित शो किए गए थे, ये भी सही है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा ओनली वन। ये हुआ था बेंगलुरु में, ना कि दिल्ली में, ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम सतत जल प्रबंधन पर केंद्रित है? Which of the following focuses on sustainable water management? तो इसका आंसर हो जाएगा नेशनल वाटर मिशन 2019। ये बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। नेशनल वाटर मिशन 2019 का लक्ष्य सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट। ज़्यादातर लोग इसको चूज़ कर लेंगे अगर ऑप्शन में दिया हो जल जीवन मिशन, वो नहीं है। उसका जो फोकस है वो एक्सेस है, यानी कि वाटर सप्लाई प्रोवाइड करना है, piped water supply maximum number of citizens को 2024 के अंत तक। सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट लक्ष्य मेनली जो है नेशनल वाटर मिशन 2019 का है, ध्यान रखना है। छः फरवरी 2024 को लोकसभा द्वारा पारित संविधान जम्मू कश्मीर अनुसूचित जनजातियां ऑर्डर 2024 में किन जातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है? प्रावधान किया गया है कि पहाड़ी जातीय समूह, पडारी जनजाति जो है, कोली जनजाति जो है और गड्ढा ब्राह्मण, ये सभी अब एस टीज कहलाएंगे, शेड्यूल्ड ट्राइब अब ये कहलाएंगे कहाँ के? जम्मू और कश्मीर के। तो ये याद रखिएगा, अपनी ज्योग्राफी की लिस्टिंग में अपडेट करिएगा कि ये पडारी, पहाड़ी एथनिक ग्रुप, कोली और गड्ढा ब्राह्मण, ये सब एस टीज में आएंगे। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा D, all of the above correct. Answer यहाँ पे हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जनवरी 2024 में पुनर्योजी पर्यटन मॉडल शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? First state India to launch regenerative tourism model in January 2024, ये बना है गोवा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। रीजनरेटिव टूरिज्म मॉडल कुल मिलाकर किस किस पे फोकस करेगा? सस्टेनेबल टूरिज्म पे। सस्टेनेबल टूरिज्म का मतलब यही होता है कि टूरिज्म भी हो और एनवायरनमेंट को नुकसान भी कम से कम हो, तो यही होता है। रीजनरेटिव टूरिज्म मॉडल जो है ट्रैवल टूरिज्म बूस्ट करना चाहता है, साथ ही साथ एनवायरनमेंट और इससे जुड़े लोगों को भी हानि पहुंचाए बिना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। असम के गुवाहाटी में स्थित राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल शिक्षा और अनुसंधान संस्थान के स्थायी परिसर का उद्घाटन किसने किया है? ये किया है मनसुख मंडाविया ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, मनसुख भाई मंडाविया सी। तो ये याद रखना है आपको, National Institute of Pharmaceutical Education and Research NIPER, ये कहाँ पे खोला गया है? गुवाहाटी में, परमानेंट कैंपस इसका। सात मार्च 2024 को स्वीडन नाटो का बत्तीसवां सदस्य राष्ट्र बन गया है। स्वीडन ने नाटो सैन्य गठबंधन में शामिल होने के लिए कब आवेदन किया था? पुराना पूछ सकते हैं। आवेदन किया था मई 2022 में। Finally officially Sweden has become a part of NATO. बत्तीस सदस्य अब नाटो के हो चुके हैं। आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी।
H five N one virus से जो एवियन फ्लू होता है, उससे पहली बार एक पोलर बियर की मृत्यु हुई है। ये रिपोर्ट किया गया था Alaska department of environmental protection के द्वारा, तो ये कथन सही है। इसके बाद है कि ब्रिक्वेटिंग, ये प्रोसेस है जिससे बायोमास रेसिड्यू को एक फ्यूल में कन्वर्ट किया जाता है। तो टर्म्स इन न्यूज़ जो होते हैं कई बार ये भी आजकल आने लग रहे हैं, पहले सिर्फ यूपीएससी इस पर फोकस करता था, लेकिन कोई भी स्टेट पीसेस भी पूछ सकता है। जैसे आरओ पेपर में पूछा था ब्रेंट इंडेक्स जो है किससे संबंधित है, तो ऐसा नहीं है कि जो ट-, अ, खेल खेलना यूपीएससी छोड़ चुका है उसको कोई स्टेट पीसीएस या वनडे एग्जाम वाला नहीं खेलेगा, ऐसा कोई रूल नहीं है, ये भी आ सकता है। तो ब्रेंट इंडेक्स किससे एसोसिएटेड है? क्रूड ऑयल से एसोसिएटेड है, क्रूड ऑयल प्राइसेस से, है ना। तो इसी तरीके से ब्रिक्वेटिंग जो है ये टर्म यूज़ किया जा रहा है जिसमें बायोमास को एक फ्यूल में, बायोमास की बेसिकली रेसिड्यू को एक फ्यूल में कन्वर्ट किया जाता है। हमारा आंसर इस पर क्या हो जाएगा? सी, बोथ करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत के किस शहर की पहली शहर विशिष्ट शून्य carbon building building action plan की शुरुआत की गई है? इसका लक्ष्य 2050 तक वहाँ की इमारतों को जीरो कार्बन एमिशन बनाना है, जीरो कार्बन एमिशन या फिर नेट जीरो कार्बन एमिशन वाली बिल्डिंग में कन्वर्ट करना है, ट्रांसफॉर्म करना है 2050 तक। ये जो प्लान लाया है ये नागपुर लाया है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। बहुत ज़रूरी प्रश्न है, ये एग्जाम में आपके आने की संभावना है लगभग सभी एग्जाम में। जैसा इसको लिखा गया वैसे ही इसको लर्न करिएगा। City specific zero carbon building action plan. निम्नलिखित में से किस राज्य की महिलाओं के लिए, गर्भवती महिलाओं के लिए बेसिकली मुख्यमंत्री मातृत्व सहायता योजना पोर्टल लॉन्च किया गया है? मुख्यमंत्री मातृत्व सहायता योजना पोर्टल लॉन्च किया गया है हरियाणा में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, हरियाणा। अगले प्रश्न पर आ जाएंगे। फरवरी 2024 में लॉन्च किए गए स्वाति पोर्टल के बारे में क्या सही है? भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार अजय कुमार सूद ने स्वाति पोर्टल लॉन्च किया था। भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी नई दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया था, सही। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? विमेन को प्रमोट करना है एस टी ई एम क्षेत्रों में, यानी science, technology, engineering, mathematics, medicine के क्षेत्रों में विमेन पार्टिसिपेशन को मजबूत करना है। तो इसके लिए स्वाति पोर्टल लाया गया है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा D, all of the above. ये जो पोर्टल्स होते हैं जिनका अभिनव नाम होता है, स्वाति हो गया, अदिति हो गया, इनमें ये पूछते हैं कि किस लिए है, क्योंकि इनके नाम से पता नहीं चलता है। तो स्वाति बेसिकली है विमेन को साइंस, टेक्नोलॉजी, मैथमेटिक्स, मेडिसिन इन सब फील्ड में प्रमोट करने के लिए। डी यहाँ पे सही है। फरवरी 2024 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक वितरण योजना पीडीएस के माध्यम से जो अन्नदाता, अंत्योदय अन्न योजना परिवारों के लिए चीनी सब्सिडी की योजना को कब तक बढ़ाने की अनुमति दे दी है? अन्नदाता, माफ कीजिएगा, अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना के तहत जो शुगर सब्सिडी मिलती है इसको कब तक बढ़ा दिया गया है? दो वर्षों के लिए बढ़ाया गया है, इकतीस मार्च 2026 तक के लिए इसको बढ़ा दिया है। आपको पता होना चाहिए अंत्योदय अन्न योजना कब आई थी, ये तो आप कमेंट करके बताएंगे कि अन्य, अंत्योदय अन्न योजना ये कब आई थी, जल्दी से कमेंट करके बताइए, ये पुरानी स्कीम में जरूरी होता है। और कितने रुपए की सब्सिडी मिलती है पर मंथ पर के जी शुगर पर? अट्ठारह रुपये पचास पैसे सब्सिडी सरकार की तरफ से आती है और इसको बढ़ा दिया है इकतीस मार्च 2026 तक। चलिए आपको बताई देते हैं, 25 दिसंबर सन 2000 को पॉवर्टी से फाइट करने के लिए अंत्योदय अन्न योजना अनाउंस की गई थी तत्कालीन सरकार के द्वारा।
तो अगला जो प्रश्न है ये दो चीज़ों को कवर करता है, ब्लू लाइन को और जो राजिम कुंभ कल्पा मेला है। तो ब्लू लाइन जो बॉर्डर डिमार्केशन है वो किन दो कंट्रीज़ के बीच है, ये आ सकता है क्योंकि ये फिर से चर्चा में आई है blue line. Blue line Lebanon और इसराइल के बीच बॉर्डर है जिसको डिमार्केट किया था यूएन ने दो सन 2000 में, जब इसराइली ट्रूप्स ने लेबनान से खुद को विड्रॉ किया था। सदर्न लेबनान से जब पीछे हट गए थे इसराइली ट्रूप्स, तब यूएन ने जो डिमार्केट की थी लाइन उसको कहा गया था ब्लू लाइन, ये याद रखेंगे। बिहार स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि राजिम कुंभ मेला को कुंभ मेला के बदले राजिम कुंभ कल्प मेला शुरू किया जाए। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि ये मेला बिहार का है ही नहीं, ये मेला कहाँ का है, छत्तीसगढ़ में मनाया जाने वाला मेला है, ठीक है। तो राजिम माघी पुन्नी मेला या राजिम कुंभ मेला, कल्पा मेला, ये किससे एसोसिएटेड है, छत्तीसगढ़ से। तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा। तो गलत कथन का चयन करना है तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ओनली टू, केवल दो। एक March 2024 को लार्सन एंड ट्यूब्रो ने निम्नलिखित में से कहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट में अपने पहले स्वदेश निर्मित हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर का शुभारंभ किया था? तो पहला इंडिजिनसली डेवलप्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर ये कहाँ पे लार्सन ट्यूब्रो अपना शुरू करेंगे अपने प्लांट में, हजीरा प्लांट में, जो कि है गुजरात में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, हजीरा गुजरात। 11 फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रसिद्ध दार्शनिक एवं समाज सुधारक दयानंद सरस्वती जी की कौन सी जयंती के अवसर पर गुजरात में कार्यक्रम को वर्चुअल तौर पर संबोधित किया था? तो गुजरात में उनकी जन्मस्थली टंकारा मोरबी गुजरात में एक कार्यक्रम जो आयोजित हुआ था उसको वर्चुअल तौर पर संबोधित किया था मोदी जी ने। दो सौवीं बर्थ एनिवर्सरी इस साल हमारा देश मना रहा है स्वामी दयानंद सरस्वती जी की। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। दल बदल निरोधक कानून पर पुनर्विचार के लिए जो समिति बनाई गई है उसके बारे में आपको आ, सही कथन का चुनाव करना है। दल बदल कानून पर पुनर्विचार करने के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है, गलत है। रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में कमेटी बनी है लेकिन one one nation one election पर आधारित है, जिसकी रिपोर्ट भी सबमिट कर दी है उन्होंने महामहिम को। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। इसके बाद है कि ये कमेटी लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के द्वारा अनाउंस की गई थी जनवरी 2024 में। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा ओनली टू। सेकंड स्टेटमेंट सही है। ऑल इंडिया प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स की जो मीटिंग हुई थी मुंबई में, उसमें डिसाइड हुआ था कि राहुल नार्वेकर जो महाराष्ट्र की लेजिस्लेटिव असेंबली के जो इस समय स्पीकर हैं वो एंटी डिफेक्शन लॉ को कंसीडर करेंगे। उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई जो दल बदल निरोधक कानून को स्टडी करेगी कि क्या उसमें चेंजेस की ज़रूरत है। तो ये आपको याद रखना है। टेंथ शेड्यूल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो एंटी डिफेक्शन लॉ से संबंधित है, ठीक है। फिर पूछा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, इस पर विचार करें। एक्चुअली इनकरेक्ट पूछा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। पहला है केंद्रीय शिक्षा कौशल और उद्यमिता विकास मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने स्वयं प्लस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, ये सही है, गलत नहीं है। सेकंड है कि human sexual right family values bill 2024 ये घाना के पार्लियामेंट ने पारित किया, जिससे L G B T Q कम्युनिटी से आने वाले लोगों के राइट्स को कर्टेल किया जाएगा, कम किया जाएगा। तो ये भी यहाँ पे सही है, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। दोनों ही जब सही है तो गलत कोई नहीं है, आंसर डी होगा। मार्च में पहले सप्ताह में विश्व की पहली वैदिक घड़ी काफ़ी चर्चा में थी। उनतीस फरवरी को हालांकि इसको लॉन्च किया गया था। प्रधानमंत्री मोदी जी ने वर्चुअल माध्यम से विश्व की पहली वैदिक घड़ी का उद्घाटन किया था। इस वैदिक घड़ी का नाम विक्रमादित्य क्लॉक रखा गया है। ये क्लॉक कहाँ पर इंस्टॉल की गई है? गवर्नमेंट जीवाजी ऑब्जर्वेटरी उज्जैन मध्य प्रदेश में। तो एमपी करंट अफेयर के लिहाज से तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन विश्व का पहला इवेंट भारत में हो रहा है तो ये भी इंपॉर्टेंट है। पहला सही, दूसरा सही, तीसरा भी सही, आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा D, all of the above correct. मई 2024 में निम्नलिखित में से कौन सा देश गर्भपात का संवैधानिक अधिकार प्रदान करने वाला विश्व का पहला रा-, राष्ट्र बना था? ये बना था फ्रांस। इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया फ्रांस में और इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया गया है अबॉर्शन को। भारत में जो एमटीपी है यानी कि मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, ये एक लीगल राइट है, आपको ध्यान रखना है। ये फंडामेंटल राइट नहीं है, ये एक लीगल राइट है, ये आपको याद रखना है। और एमटीपी एक्ट भारत में कब आया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में। भारत में दो मेजर एक्ट हैं जो अबॉर्शन संबंधित हैं, एक एमटीपी है मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी और एक है पीसीपीएनडीटी। पीसीपीएनडीटी का फुल फॉर्म पहले तो आप बताइए और जल्दी से कमेंट करके बताइए किस ईयर में आया था। जो लोग पीसीएस जे की तैयारी कर रहे हैं फट से कमेंट करके बताएंगे क्योंकि उनके सिलेबस का पार्ट है ये। फिर अगले में बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। ये स्टेटमेंट हमने ले लिया है लेकिन ये आ, हम लोग इसको चेंज कर देंगे तो इसको भी मैं भी कंसीडर नहीं कर रहा हूँ। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं। India launched its first indigenously developed green hydrogen fuel cell inland waterway vessel, यानी कि भारत का पहला uh, स्वदेशी हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल वाला अंतर्देशीय जलमार्ग पोत जिसका नाम रखा गया सुचेता। इसको लॉन्च किया गया था कोची हार्बर केरला में पीएम मोदी जी के द्वारा। India first indigenous green hydrogen fuel cell inland waterway vessel Sucheta, तो ये सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा दो, दोनों सही है। हालांकि इसमें कोई खास बात की नहीं गई तो स्टेटमेंट को हम लोग बदल देंगे। फरवरी 2024 में मॉरिशस में आगालेगा द्वीप पर नई हवाई पट्टी और सेंट जेम्स जेटी का उद्घाटन किसने किया था? भारत के प्रधानमंत्री और मॉरिशस के प्रधानमंत्री जी ने संयुक्त रूप से इसका उद्घाटन किया था। आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, ए और बी दोनों संयुक्त रूप से। मॉरिशस भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश भी बन गया था, आ, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाल ही में मद्रास विश्वविद्यालय के प्राचीन इतिहास और पुरातत्व विभाग ने चेंगलपट्टू तमिलनाडु के चेट्टीमेदु पाथुर में एक बच्चे के प्राचीन दफन स्थल यानी ग्रेवयार्ड का पता लगाया था, एंशिएंट ब्यूरियल साइट का पता लगाया था, तो ये सही है।
फिर अगला है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने press and registration of journals act 2023 और इसके रूल्स को यहाँ पे कह सकते हैं लागू कर दिया है। देखिए एक होता है कि एक्ट अस्तित्व में आता है, ठीक है, उस एक्ट में लिख देते हैं कि ये एक्ट तब से लागू माना जाएगा जब से सरकार गजट में नोटिफाई करेगी। तो ये एक्ट वैसे तो 2023 में आ चुका है, पारित हो चुका है पहले, लेकिन अब ये इसके प्रावधान लागू कब से माने जाएंगे? 1 मार्च 2024 से, registration of journals and press act 2023। तो ये भी सही है, हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, 1 and 2 both correct. March 2024 में भारत के पहले और एकमात्र राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? इसका उद्घाटन पटना में किया गया था। ये काफ़ी समय से चर्चा में है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। पहली बार जब गवर्नमेंट ने अप्रूव किया था तब, उसके बाद जब इसकी आधारशिला रखी गई थी और फाइनली ये तैयार हो चुका है, इसका उद्घाटन किया जा चुका है। ये इंडिया फर्स्ट और only national dolphin research centre है और साथ ही साथ ये पहला अपनी तरह का रिसर्च सेंटर है पूरे एशिया में डॉल्फिन के लिए। तो ये ध्यान रखना है आपको। 4 मार्च 2024 को बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा बी। कृषि एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र के बारे में क्या सही है? इसका उद्घाटन अर्जुन मुंडा ने किया था 8 मार्च 2024 को, सही। इसका ऑब्जेक्टिव है कि फार्मर्स को एम्पावर किया जाए, उनको इक्विप करके इन्फॉर्मेशन से, इन्फॉर्मेशन से, सर्विसेज फैसिलिटीज से और डिजिटल टेक्नोलॉजी से। तो ये सही है। हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, both 1 and 2 correct, C. फरवरी 2024 में निम्नलिखित में से किस देश में डेंगू बुखार के मामलों में हुई वृद्धि के कारण वहां पर मेडिकल इमरजेंसी घोषित कर दी गई है? तो ये किया गया है पेरू में। पेरू में काफ़ी हालात ख़राब रहे हैं, वहाँ पे लगातार बारिश हुई। किस लिए बारिश हुई थी ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं पहले, पहले के मंथ में। क्या वो जलवायु घटना थी आप कमेंट करके बता सकते हैं। हालांकि वहाँ काफ़ी बारिश हुई, उसके बाद से लगातार डेंगू फीवर के केसेस सामने आ रहे थे। फिर हीट वेव आई, लगातार मौसम बदल रहा है, इस वजह से मलेरियल आउटब्रेक वहाँ पे हुआ है, तो वहाँ पे मेडिकल इमरजेंसी पेरू में घोषित की गई है। डी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निकारागुआ भारतीय फार्मा मानकों को मान्यता देने वाला विश्व का पहला स्पेनिश भाषी देश बन गया है। ये सही। दवाइयों के विनियमन के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता किया गया है भारत और निकारागुआ के बीच, तो उसी क्रम में ये न्यूज़ आई थी। आपको ध्यान रखना है कि मिस यूनिवर्स जो बनी थी 2023 की, वह भी निकारागुआ से थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। निकारागुआ पहला स्पेनिश स्पीकिंग कंट्री बन गया पूरे विश्व का, पहला जिसने इंडियन फार्मा स्टैंडर्ड्स को अपना लिया है। आंसर यहाँ पे सी है। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो टनल के संबंध में कौन सा कथन सही है? प्रधानमंत्री जी ने कोलकाता में भारत की पहली अंडर रिवर मेट्रो सुरंग का उद्घाटन किया था। कोलकाता में हुगली, हुगली नदी के नीचे इसको बनाया गया है। हावड़ा मैदान एस्प्लानेड टनल जो है ये फर्स्ट ट्रांसपोर्ट टनल है जो कि किसी भी रिवर के नीचे भारत में बनाई गई है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा, तीनों कथन सही है, आंसर हो जाएगा 1, 2 and 3 correct. India first water metro की जहां पर बात होगी तो कोची में इंडिया फर्स्ट वाटर मेट्रो जो है चली है और इसका भी उद्घाटन पीएम जी ने किया था। लेकिन India first under water metro tunnel जहां से रेल गुजरेगी वो हुगली नदी के नीचे कोलकाता में बनाई गई है, जिसका उद्घाटन अभी हुआ है। मार्च 2024 में किस देश के वैज्ञानिकों ने मंगल ग्रह पर विशाल ज्वालामुखी की खोज की है जिसका नाम नॉक्टिस वोल्कानो है?
तो यूएस के वैज्ञानिकों ने खोजा है नॉक्टिस वोल्केनो को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट रूल्स जो आए उनके बारे में सही कथन क्या है? 11 मार्च 2024 को गृह मंत्रालय ने नोटिफाई कर दिया इन्हें। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 में आया था, लेकिन रूल्स अभी आए ग्यारह मार्च 2024 को ध्यान रखना है, ठीक है। और ये एक्ट जो है इसमें इमिग्रेंट्स जो Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi, Christian communities से जो आएंगे अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से, वो एलिजिबल होंगे भारतीय सिटीजनशिप के लिए। और कट ऑफ डेट जरूर ध्यान रखिएगा, डेट ये पूछी जा सकती है। All non Muslims who came to India from these three countries before December thirty first two thousand fourteen, ये कट ऑफ डेट है, यानी इससे पहले आए हुए होने चाहिए, वही लोग फास्ट ट्रैक सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकेंगे। आगे बढ़ेंगे, फरवरी 2024 में राष्ट्रीय साहित्य अकादमी का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया था? सत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया था और इसको ऑफिशियली इनॉग्रेट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन में। ये ईयर इलेक्शन का ईयर है, जनरल इलेक्शंस का, तो चुनाव के दौरान उपयोग में लाई जाने वाली जो इनएडिबल पर्पल इंक होती है उसके बारे में क्वेश्चन ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इनएडिबल पर्पल इंक के बारे में सही कथन क्या है? पहला, Mysore paints and varnish limited M P V L स्याही का भारत में एकमात्र निर्माता कंपनी है और यही सप्लाई करते हैं, सही। रूल 49 के जो है कंडक्ट ऑफ इलेक्शंस रूल्स 1961 के तहत जितने भी इलेक्टर हैं या जो वोटर्स हैं उनको ये अनिवार्य है कि अपनी फोर फिंगर, लेफ्ट हैंड की फोर फिंगर यानी कि बाएं हाथ की तर्जनी उंगली प्रिसाइडिंग ऑफिसर को या पोलिंग ऑफिसर को दिखाएंगे और वो उस पर ये सिल्वर नाइट्रेट वाली स्याही लगा देंगे। तो ये कई बार साइंस वाले एग्जाम्स में पूछा जा चुका है कि ये बैंगनी स्याही में क्या होता है, सिल्वर नाइट्रेट होता है, ध्यान रखिएगा, सिल्वर नाइट्रेट। ये हमारे स्किन सेल्स को पेनिट्रेट करके रच बस जाता है तो काफ़ी दिन में हटता है और नॉर्मल सॉल्वेंट से तुरंत इसको नहीं हटाया जा सकता। भारत ने अपने किस पड़ोसी राष्ट्र को अगले पाँच वर्षों में दस हज़ार करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? ये घोषणा की गई है भूटान के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। अब ये मोदी जी ने अभी विजिट किया था भूटान को, दस हज़ार करोड़ रुपए की राशि यहाँ पर अगले पाँच वर्ष में इन्वेस्ट करने के लिए या फिर कह सकते हैं फाइनेंशियल असिस्टेंस के रूप में देने के लिए मंजूरी दी है। सही कथन का इसमें चुनाव करना है। 11 से 13 मार्च तक हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी मॉरिशस की पहली तीन दिवसीय राजकीय यात्रा पर थी, ये सही। आर्कियोलॉजिस्ट ने दक्षिणी जर्मनी में एक स्थल पर यूरोप की अब तक की सबसे बड़ी सामूहिक कब्र स्थल की खोज की है, ये सही। और स्टेट ऑफ इमरजेंसी यहाँ पर डिक्लेयर किया गया था आइसलैंड में, वोल्केनिक इरप्शन यहाँ पर देखा गया था, कहाँ पर? रेजेंस प्रायद्वीप में, यहाँ पर दक्षिणी आइसलैंड में आपात स्थिति यहाँ पर बन गई थी वोल्केनिक इरप्शंस की वजह से, तो ये भी सही है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सी, तीनों ही कथन यहाँ पे सही है। निम्नलिखित में से किस देश में विश्व की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का निर्माण किया गया है? तो बनाई गई जद्दा में, सऊदी अरब में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, जद्दा में।
आगे बढ़ेंगे। पीएम सूरज पोर्टल के बारे में कौन सा कथन गलत है? तेरह मार्च 2024 को प्रधानमंत्री जी ने सामाजिक उत्थान और रोज़गार आधारित जन कल्याण पोर्टल, जिसका नाम फुल फॉर्म में मतलब फुल फॉर्म में ये है, एब्रीविएशन में जाएगा पीएम सूरज। पीएम सूरज एक परिवर्तनकारी पहल है जिसका उद्देश्य समाज के सबसे वंचित वर्गों को क्रेडिट सपोर्ट के माध्यम से आगे बढ़ाना है। तो ये है इसका उद्देश्य। आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, one and two both correct. अभी बेनिफिशरीज कौन होंगे, लाभ किसको दिया जाएगा ये नहीं बताया गया है। विभिन्न सोर्सेस में ये लिखा हुआ है कि क्रेडिट सपोर्ट बेसिकली दिया जाएगा सबसे वंचित वर्गों को इसमें। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा C, one and two both correct. उन्नीस मार्च 2024 को महात्मा बुद्ध के साथ साथ निम्नलिखित में से उनके किस शिष्य के पवित्र अवशेषों को थाईलैंड से भारत वापस लाया गया है? महात्मा बुद्ध और उनके शिष्यों अरहत सारिपुत्र और अरहत मौदगल्यायन मौदगलायन के पवित्र अवशेषों को 19 मार्च 2024 को थाईलैंड से भारत लाया गया है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सारिपुत्र और मौदगलायन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा one and three only A. TB vaccine M T B vac जो है इसके बारे में बताना है सही कथन का है, क्या है। भारत बायोटेक इंटरनेशनल ने वयस्कों को दी जा सकने वाली TB vaccine M T B vac का क्लिनिकल ट्रायल अभी शुरू किया है। ये ट्रायल कंडक्ट किया जा रहा है भारत बायोटेक के द्वारा किसकी पार्टनरशिप में? स्पेनिश बायोफार्मास्यूटिकल कंपनी बायोफैब्री के साथ मिलकर के कर रहे हैं। ये फर्स्ट वीक होगी टीबी के अगेंस्ट जो कि ह्यूमन सोर्स से जो है बनाई जा रही है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा all of the above correct, D all of the above correct. हाल ही में चर्चा में रही गेवरा खदान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कोल इंडिया लिमिटेड की सहायक company South Eastern Coalfield Limited के अधीन जो गेवरा माइन है ये एशिया की लार्जेस्ट कोल माइन का दर्जा प्राप्त कर चुकी है officially. Asia largest coal mine बन चुकी है गेवरा माइन। ये कहाँ पे लोकेटेड है? छत्तीसगढ़ में। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Both correct, one and two both correct. ये पूछ सकते हैं कि किसके अंतर्गत आती है। ये ओन्ड बाई है साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड जो कि सब्सिडरी है कोल इंडिया की, और ये माइन है कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। चक्षु नामक जो डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया इसके बारे में गलत कथन का चयन करना है। मार्च 2024 में चक्षु नामक एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है, नागरिकों को वित्तीय धोखाधड़ी से बचाने के लिए है। इस प्लेटफॉर्म पर इस, इस प्लेटफॉर्म को दूरसंचार विभाग द्वारा विकसित किया गया है। इसमें आप रिपोर्ट कर सकते हैं जो धोखाधड़ी वाले कॉल टेक्स्ट या संदेश आते हैं उन्हें रिपोर्ट कर सकते हैं चक्षु पोर्टल के माध्यम से। तो पहला करेक्ट, दूसरा करेक्ट, तीसरा करेक्ट। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा D, all of the above correct. Sela tunnel जो चर्चा में रही उसके बारे में बताना क्या सही है। ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में विकसित भारत विकसित पूर्वोत्तर कार्यक्रम के दौरान सेला सुरंग परियोजना को वर्चुअल तरीके से राष्ट्र को समर्पित किया गया है पीएमजी के द्वारा। ये टनल कंस्ट्रक्ट की गई है बीआरओ के द्वारा। ये तेरह हजार फीट की ऊंचाई पर बन रही है। ये तेजपुर को कनेक्ट करेगी जो कि असम में है, तवांग से जो कि वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में, तो मतलब असम को अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करने वाली टनल है। सेला टनल को कहा जा रहा है कि world's longest two lane road tunnel है जो इतनी ऊंचाई पर बनाई गई है। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा डी, डी यहाँ पे सही है।
इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसमें फाइंड करना है। 17 मार्च को बराही घाट पर एक समारोह के दौरान नेपाल सरकार ने आधिकारिक तौर पर पोखरा को नेपाल की पर्यटन राजधानी यानी टूरिज्म कैपिटल घोषित कर दिया। तो टूरिज्म कैपिटल नेपाल की अब कौन बन गई? पोखरा। तो पहला करेक्ट। सेकंड है कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने मार्च 21 में first global resolution artificial intelligence पर अपना लिया है, जिसमें कंट्रीज़ को इनकरेज किया गया है कि ह्यूमन राइट्स और पर्सनल डेटा और एआई पर जो रिस्क है उनको मॉनिटर करें। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर सही C, one and two both correct, C. UN general assembly में कई सारे रिजोल्यूशन आते रहते हैं, लेकिन यूनाइटेड नेशंस की इन्वायरमेंट असेंबली में इंडिया ने एक रिजोल्यूशन पुट फॉरवर्ड की थी मार्च में सस्टेनेबल लाइफस्टाइल पर। सस्टेनेबल लाइफस्टाइल पर जो रिजोल्यूशन इंडिया ने प्रपोज की थी उसको कह सकते हैं सेकंड किया गया किस कंट्रीज़ के द्वारा या को स्पॉन्सर किया गया श्रीलंका और बोलीविया के द्वारा। तो नैरोबी में जो सस्टेनेबल लाइफस्टाइल पर जो ये कह सकते हैं रिजोल्यूशन मूव की गई थी इंडिया की, ये ध्यान रखिएगा। यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली में इंडिया ने रिजोल्यूशन मूव की किस विषय पर, सस्टेनेबल लाइफस्टाइल पर। ये सेशन हुआ कहाँ पर था? नैरोबी केन्या में। इनमें से कौन सा कथन सही है? पहला वाला तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मद्रास विश्वविद्यालय के प्राचीन इतिहास और पुरातत्व विभाग ने पाथुर गांव में नौपाषाण काल के बच्चे के दफन स्थल का पता लगाया था। Zoological survey of India Z S I ने ओडिशा और बंगाल के समुद्री तटों पर जो समुद्री स्लग मोलस्क पाया जाता है इसकी नई किस्म खोजी थी और इसका नाम भारत के प्रेसिडेंट के नाम पर रख दिया गया है, द्रौपदी मुर्मू के नाम पर। मिलानो क्लामाइस द्रौपदी इसका नाम रखा गया है। आ, क्या है ये? बेसिकली स्लग मोलस्क है, समुद्री स्लग मोलस्क। तो दोनों ही यहाँ पर सही हो जाएंगे, C one and two both correct, C. March 2024 को निम्नलिखित में से किसने 201 सीएनजी स्टेशनों और भारत में गेल की पहली लघु स्तरीय एलएनजी इकाई देश को समर्पित की थी? तो किसने की थी? श्री हरदीप सिंह पुरी ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। 201 ये सीएनजी स्टेशन, जिनके तो नाम ऑब्वियस सी बात है नहीं ध्यान रखना है आपको, लेकिन first small scale LNG unit GAIL India limited का ये जो है ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया या फिर कहाँ पे लगेगा, ये आपको ध्यान रखना है। ये लगेगा विजयपुर में, विजयपुर मध्य प्रदेश में, विजयपुर मध्य प्रदेश। अगला सवाल, हाल ही में कुछ उत्पादों को भौगोलिक संकेत टैग प्राप्त हुआ है। मार्च 2024 में ओडिशा राज्य के कटक जिले की प्रसिद्ध चांदी तारकशी को भौगोलिक संकेतक प्राप्त हुआ है। माजुली द्वीप असम में जो पारंपरिक मास्क निर्माण शिल्प है और माजुली की पांडुलिपि पेंटिंग है, इसको जीआई टैग मिला है। तो ये ध्यान रखना है। माजुली से हमको तुरंत एक चीज़ याद आती है जो लोग एनसीईआरटी लवर्स हैं कि ये रिवराइन आइलैंड है कहाँ पे? ब्रह्मपुत्र नदी पर। तो इसमें हमारा जो आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, one and two both correct, C. छब्बीस फरवरी 2024 को नई दिल्ली के आयोजित पर्पल फेस्ट का आयोजन किसने किया था? पर्पल फेस्ट का आयोजन कहाँ पे हुआ था? राष्ट्रपति भवन में पर्पल फेस्ट का आयोजन हुआ था। तो ज़ाहिर सी बात है इसका उद्घाटन कौन करेंगे? President ji. Option number A यहाँ पर सही है। गलत कथन का चयन करना है। डेरियन गैप चर्चा में था, एक डेंस जंगल का एरिया है, नॉर्दर्न कोलंबिया और सदर्न पनामा में पड़ता है और इलीगल तरीके से यूएस पहुँचने के लिए लोग इस मार्ग का प्रयोग करते हैं। डेरियन गैप आप यहाँ कहीं पर स्पॉट कर सकते हैं। ये एरिया जो है डेरियन नेशनल पार्क का, ये डेरियन गैप है, पनामा और कोलंबिया को कनेक्ट करने वाला ये है। तो इलीगल इमिग्रेशन के लिए कई बार इस रूट का प्रयोग किया जाता है। तो डेरियन गैप के बारे में तो ये कथन सही है। फिर है minister of state Jitendra Singh ji ने अनाउंस किया था कि first government homeopathic college north India का ये जो है कहाँ पे खुलने वाला है? जसरोटा एरिया जो है कठुआ डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में। कठुआ जो है जितेंद्र सिंह जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। तो इसमें जो है एक्चुअली उधमपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी है जितेंद्र सिंह जी की, माफ़ कीजिएगा। खैर इसमें ये कहा गया है कि first government homeopathic college north India का ही जसरोटा कठुआ डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में ये ओपन किया गया था, मतलब किया जाएगा। इसके बाद है कि प्राइम मिनिस्टर जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने विजिट किया था साबरमती आश्रम को, कोचराब आश्रम, और यहाँ पर एक मास्टर प्लान को लॉन्च किया गया था गांधी आश्रम मेमोरियल, इसको भव्य तरीके से डेवलप करने के लिए। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा C, one two and three सभी सही, सी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 4 मार्च 2024 को कहाँ पर भारत के पहले स्वदेशी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में कोर लैंडिंग की शुरुआत का अवलोकन किया था? कोर लैंडिंग की शुरुआत भारत के पहले स्वदेशी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में की गई, जो कि कौन सा है? कालपक्कम धर्म Kalpakkam nuclear power station Tamil Nadu का। तो आंसर इसका हो जाएगा तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर ए। सही कथन का चुनाव करना है। भारत के दो रिसर्चर्स डॉक्टर सुजाता दाभोलकर और डॉक्टर नंद कुमार कामत ने गोवा में खाए जा सकने वाले जंगली मशरूम में सोने के नैनो पार्टिकल्स बनाए हैं। ये कहा जा रहा है कैंसर के इलाज में इन पार्टिकल का इस्तेमाल किया जा सकता है। काफ़ी चर्चा में रिसर्च रही थी, काफ़ी न्यूज़ मीडिया ने कवर किया था, इस वजह से हमने इसको लिया है। फायर ब्रोकआउट हुई थी बन्नी ग्रासलैंड एरिया जो कच्छ रीजन में है, एशिया का लार्जेस्ट ग्रासलैंड माना जाता है गुजरात में, यहाँ पर आग लगी थी तो ये चर्चा में आया था। तो दोनों ही यहाँ पर कथन सही हो जाएँगे, one and two both correct, C. फिर सही कथन का चुनाव करना है। भारत का पहला आयुर्वेदिक कैफे जिसका नाम सोमा द आयुर्वेदिक किचन रखा गया है, मार्च 2024 में दिल्ली के शालीमार बाग में महर्षि आयुर्वेद अस्पताल में खोला गया है। इसके बाद फिलीपींस ये फर्स्ट एशियन कंट्री बन गया जिसने आईएलओ कन्वेंशंस को अपनाया है कॉमर्शियल वायलेंस और हरसमेंट को एलिमिनेट करने के लिए। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C, one and two both correct. तो कुल मिलाकर फिलीपींस इस कन्वेंशन को अपनाने वाला अड़तीसवां देश और एशिया की अगर बात करें तो पहला देश बना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है।
प्रधानमंत्री मोदी जी ने असम के जोरहाट में अहोम सेनापति लचित बोरफुकन की कितनी फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया था? तो प्रतिमा की ऊंचाई अगर देखें तो चौरासी फुट है, लेकिन जिस प्लेटफॉर्म पर ये खड़ी है उसकी ऊंचाई अगर मिला दें इकतालीस फुट तो 125 फुट हो गई है। इसका भी निर्माण किसके द्वारा किया गया? राम वनजी सुतार के द्वारा। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा 125 फीट, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। सबसे इंपॉर्टेंट है इस प्रतिमा को नाम क्या दिया गया है? इस प्रतिमा को नाम दिया गया है स्टैचू ऑफ वेलर, यानी कि वीरता की प्रतिमा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा बी। गलत कथन का चुनाव करना है। पनामा ऑफिशियली नाइन्टी सेवेंथ मेंबर बना है आईएसए का, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, ये सही। March 2024 में न्यूजीलैंड ने क्या बैन लगा दिया था डिस्पोजेबल ई सिगरेट और वेप्स पर, ये सही। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा one and two both correct, C. ISA का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये गुरुग्राम हरियाणा में है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी मस्जिद जो भी बनी है इसके बारे में क्या सही है? अल्जीरिया ने विश्व की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद और अफ्रीका की सबसे बड़ी मस्जिद अल्जीरियस की ग्रैंड मस्जिद का अनावरण यहाँ पे किया था, ये सही। इसके बाद है कि अल्जीरिया प्रेसिडेंट अब्दुल अब्दुल मद जीद तबैनो ने भूमध्य सागर तट स्थित इस मस्जिद का आधिकारिक उद्घाटन किया था, सही। इस मॉस्को को बिल्ड मॉस्क को बिल्ड किया गया है सत्ताईस दशमलव सात पाँच हेक्टेयर में, यानी सत्तर एकड़ में इसको करीब बनाया गया है। हमारा आंसर इसमें सही हो जाएगा D, all of the above correct. Mecca Medina के बाद तीसरे सबसे बड़ी मस्जिद पूरे विश्व की बताई जा रही है, आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा डी। आगे बढ़ेंगे हम लोग। केंद्रीय इस्पात और नागर विमानन मंत्री मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 4 March 2024 को स्टेनलेस स्टील सेक्टर में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट का उद्घाटन कहाँ पे किया था? तो ये किया था हिसार हरियाणा में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। हिसार हरियाणा में जिंदाल स्टेनलेस स्टील लिमिटेड जो है हिसार में, वहाँ पर एक हाइड्रोजन प्लांट लगाया गया। तो स्टेनलेस स्टील सेक्टर का पहला हाइड्रोजन प्लांट है भारत का। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा ए। आगे बढ़ेंगे हम लोग। March 2024 में प्रधानमंत्री जी ने कहाँ से उत्तर प्रदेश में आगरा मेट्रो का वर्चुअल उद्घाटन किया था? कोलकाता में एक फंक्शन अटेंड कर रहे थे और वर्चुअल तौर पर आगरा मेट्रो का उद्घाटन पीएम मोदी जी ने किया था। तो आंसर हो जाएगा कोलकाता। कोलकाता से आगरा मेट्रो का उद्घाटन उन्होंने किया था। March 2024 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने three F palm oil palm द्वारा संचालित भारत की पहली एकीकृत ऑयल पाम प्रसंस्करण इकाई का वर्चुअल उद्घाटन कहाँ किया था? अरुणाचल प्रदेश में ये स्थित है। India first integrated oil palm processing unit, Arunachal Pradesh. नीचे दिए गए कोड के हिसाब से बताना है कि कौन सा कथन यहाँ पे आ, सही है।
March मंथ 2024 में मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने नो योर कैंडिडेट नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया था, जिससे आप अपने कैंडिडेट के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं जो इलेक्शन कमीशन के पास होती थी, होती है कि क्या कोई उनके ऊपर मुकदमे दर्ज हैं, क्या कोई क्रिमिनल केस है, उनकी संपत्ति वगैरह के बारे में। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एक स्टैटिस्टिकल कंपोजिट इंडेक्स है जो कि एवरेज अचीवमेंट एक कंट्री की मेजर करता है तीन बेसिक डायमेंशंस पर, health, education, income. Health, education, income तीन मेजर डायमेंशन से ध्यान रखिएगा। इंडिकेटर्स डायमेंशंस जो एचडीआई के होते हैं उसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज करते हैं, ये समस्या है, इस वजह से हमने ये क्वेश्चन लिया है। वैसे तो दोनों ही सही है, इसके आंसर मतलब ये स्टेटमेंट सही है, आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, वन एंड टू बोथ करेक्ट। लेकिन ये चीज़ अच्छे से समझ लीजिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एचडीआई के ये तीन बेसिक डायमेंशन होते हैं, हेल्थ, एजुकेशन, लिविंग स्टैंडर्ड। और इंडिकेटर कितने होते हैं? चार होते हैं। आई रिपीट, चार इंडिकेटर और तीन डायमेंशन होते हैं। चार इंडिकेटर अच्छे से देख लीजिए, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, ये हेल्थ का इंडिकेटर है, मतलब हेल्थ के अंतर्गत आता है। एजुकेशन में दो इंडिकेटर होते हैं, एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग, ये दो होते हैं। और लिविंग स्टैंडर्ड में gross national income per capita इससे कैलकुलेट होता है। तो जब भी इंडिकेटर पूछे तो चार और डायमेंशन पूछे तो थ्री एच डी आई में, ध्यान रखिएगा। अच्छे से इस चार्ट को रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए। फरवरी 2024 में वैज्ञानिकों के एक समूह द्वारा निम्नलिखित में से किस देश में चलने वाली मछली या फिर वॉकिंग फिश की खोज की गई थी? वॉकिंग फिश की खोज की गई थी चिली में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, चिली। March 2024 में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के किन दर्शनीय स्थलों को अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की टेंटेटिव लिस्ट में डाला है? ध्यान रखिएगा, ये टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है, इनमें से कोई एक फाइनली चयनित हो सकता है। मध्य प्रदेश के करंट अफेयर देखने वाले इसको जरूर देखिएगा। Gwalior fort, Dhamnar rock cut caves को डाला गया है, भोजेश्वर महादेव टेम्पल को जो भोजपुर में है, रॉक आर्ट साइट जो चंबल वैली में है, खूनी भंडारा जो बुरहानपुर में, और रामनगर और मंडला का गोंड स्थल। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पे डी। mppsc देने वाले लोग इसको जरूर ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किस बॉलीवुड अभिनेत्री को लंदन के टेट मॉडर्न म्यूजियम ने दक्षिण एशिया अधिग्रहण समिति के सदस्य के रूप में शामिल किया है और इस तरीके से शामिल होने वाली या फिर इस समिति में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय कलाकार ये बनी है? यह है Sonam Kapoor. Option number B, Sonam Kapoor. वर्ष 2018-2019 में मत्स्य पालकों एवं मछुआरों की कार्यशील पूंजी आवश्यकताओं की पूर्ति के उद्देश्य से किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी सुविधा का विस्तार किया गया था। ये ध्यान रखना है, ये पूछ सकते हैं। करंट अफेयर बेसिकली क्या है जो चर्चा में रहा, मत्स्य पालन विभाग ने किसान क्रेडिट कार्ड मत्स्य पालन योजना को जन समर्थ पोर्टल से जोड़ दिया है। जन समर्थ पोर्टल किसके लिए? Jan Samarth portal credit linked government schemes की जानकारी देता है। तो अब किसान क्रेडिट कार्ड किसके बारे में? क्रेडिट के बारे में। तो फिशरीज डिपार्टमेंट ने केसीसी को जन समर्थ पोर्टल से जोड़ दिया है। जन समर्थ पोर्टल को कब जारी किया गया था? 2022 में जून में, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो ये भी सही हो गया। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने अभी एक सखी ऐप लॉन्च किया है जो कि गगनयान के लिए जो एस्ट्रोनॉट्स चुने गए हैं उनको असिस्ट करेगा।
ये भी सही है, तो तीनों ही यहाँ पर सही हो गया आंसर। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें सी, तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। किसान क्रेडिट कार्ड जो है ये किस ईयर आया था, ये आप कमेंट करके बता सकते हैं, ये बार बार पूछा जाता रहता है। किसान क्रेडिट कार्ड किस ईयर में सरकार ने लॉन्च किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में पहले भारतीय रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी थी? तो सिक्किम के पहले रेलवे स्टेशन का उद्घाटन अभी पीएम मोदी जी ने किया है रंगपो में। ठीक है, रंगपो में। अभी तक सिक्किम जो है रेलवे से कनेक्टेड नहीं था, फाइनली वहाँ पे एक स्टेशन का उद्घाटन किया गया है और और भी स्टेशन बन रहे हैं। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा सिक्किम। March 2024 में निम्नलिखित में से किस देश की संसद के निचले सदन ने एक विवाह समानता विधेयक को भारी मत से पारित कर दिया, जिसमें समलैंगिक विवाह समेत किसी भी लैंगिक पहचान के लोगों के बीच विवाह को मान्यता दी गई है? थाईलैंड में। ठीक है, तो थाईलैंड इस तरीके से पहला साउथ ईस्ट एशियन कंट्री बन गया है जिसने सेम सेक्स मैरिज को अलाउ कर दिया है। सेम सेक्स मैरिज को अलाउ करने वाला पहला साउथ ईस्ट एशियन कंट्री बना है थाईलैंड। लेकिन अगर साउथ एशियन कंट्री की बात हो, फर्स्ट साउथ एशियन कंट्री जिसने सेम सेक्स मैरिज को अलाउ किया हो, लीगलाइज किया हो, वो नेपाल है। ये हम डिस्कस कर चुके हैं लास्ट मंथ, तो कंफ्यूज नहीं करिएगा। फर्स्ट साउथ ईस्ट एशियन पूछे तो थाईलैंड, फर्स्ट साउथ एशियन पूछे तो नेपाल। दिव्यांगों के लिए चुनाव प्रक्रिया को सुगम बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? Saksham app, option number A, Saksham app. सर्वोच्च न्यायालय ने 21 मार्च को ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के संरक्षण उपायों और गुजरात और राजस्थान के क्षेत्रों में नवीकरणीय ऊर्जा उत्पन्न करने वाली परियोजनाओं के बीच एक संतुलन स्थापित करने के लिए एक सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया था। ये सही है। गुड इनफ एनर्जी ने घोषणा की है कि अक्टूबर 2024 तक जम्मू कश्मीर के उत्तरी क्षेत्र में भारत की पहली बैटरी ऊर्जा भंडारण गीगा फैक्ट्री गीगा फैक्ट्री में परिचालन शुरू कर देंगे। ये भी सही है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा C, one and two both correct. Bharat के दूसरे स्पेस पोर्ट के बारे में सही कथन या कथनों का चयन करना है। मोदी जी ने तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले के तटीय गांव कुलशेखरपट्टनम में भारत के दूसरे स्पेस पोर्ट की आधारशिला रखी। भारत का पहला स्पेस पोर्ट कहाँ पे स्थित है? श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश में। तो ये दोनों ही ध्यान रखिएगा। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा C, one and two both correct. दोनों ही सही है, ध्यान रखिएगा। पहला स्पेस पोर्ट भारत का श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में और दूसरा ये आ, कह सकते हैं आधारशिला रखी गई यहाँ पे बनेगा थूथुकुडी जिले में कुलशेखरपट्टनम तमिलनाडु में। 11 मार्च 2024 को मोहाली में राष्ट्रीय कृषि खाद्य जैव प्रौद्योगिकी संस्थान national agri food biotechnology institute में अपनी तरीके की पहली national speed breeding crop facility का उद्घाटन किसने किया था? इसका उद्घाटन किया था जितेंद्र सिंह जी ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, जितेंद्र सिंह। गलत कथन का चयन करना है। खजुराहो में राग बसंत की लय पर एक साथ चौदह सौ चौरासी कथक नृत्य साधकों ने नृत्य करके Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया, सही। प्रतिष्ठित ओम आकार में डिजाइन किए गए विश्व के पहले मंदिर का उद्घाटन राजस्थान के पाली जिले में किया गया, जादान गांव में, ये भी सही है। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा C one and two both correct.
अरेबियन तेंदुआ के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अरेबियन तेंदुआ दिवस कब मनाया गया था? मनाया गया था 10 फेब 2024 को। आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बी। 12 जून 2023 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने आ, कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय अरेबियन तेंदुआ दिवस मनाया जाया करेगा। तो ये मनाया गया था पहली बार 2024 में 10 फेब को।